नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका स्टडी फॉर civil services में। UPPSC के लिए ये FULL LENGTH TEST SERIES हम आपके लिए लाए हैं। ये कंप्लीट, इसमें जैसा paper एग्जाम में आता है बिल्कुल वैसा ही यहाँ पे दिया जाएगा। डेढ़ सौ क्वेश्चन है, बिल्कुल लेटेस्ट पैटर्न के हिसाब से है। जो 2020 का जो है पैटर्न आपका, 2018 से जो पैटर्न चेंज हुआ था उसके हिसाब से कंप्लीट ये यहाँ पे है। इसमें सारे सेक्शन के क्वेश्चन है, polity, history, geography, economy, science, environment, current affair, सब कुछ, यूपी census, miscellaneous, सब कुछ। इसको आप पूरा अटेम्प्ट जरूर करिएगा, बहुत एफर्ट लगे हैं पहले क्वेश्चन बनाने में, ट्रांसलेट करने में, फिर उसको यहाँ पे डिकोड करने में, एक्सप्लेन करने में। पूरी स्टडी फॉर civil services की टीम का काम है ये। आप इसको भरपूर फायदा उठाइए। एक बस आपसे रिक्वेस्ट है, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा और चैनल को बिल्कुल सब्सक्राइब कर लीजिएगा। सारे वीडियो बिल्कुल फ्री थे, फ्री है, फ्री रहेंगे। सब्सक्रिप्शन बिल्कुल फ्री है, कोई फीस नहीं है। हमारे कई सारे पेड ग्रुप चलते रहते हैं। आप अगर चाहें तो हमारे ए, दो नंबर है, eight five six four double eight zero five three zero, nine six nine six zero six six zero eight nine, उस पर कॉल करके जानकारी ले सकते हैं। फ्री टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। चलिए अब ये देखिए आप पूरी ये जो 150 वाली क्वेश्चन की सीरीज है इसको सॉल्व करिए आप, और स्कोर बताना जरूरी है, बहुत ज्यादा जरूरी है।
Hey friends, welcome to Study for Civil Services. इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप हमारे पेड ग्रुप के बारे में थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन जान लीजिए। यहाँ पर UPSC और सभी स्टेट psc से रिलेटेड स्टडी मटेरियल अवेलेबल है। आप चाहे तो एक ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं और फर्दर कोई भी जानकारी लेनी हो तो इन नंबर्स पर कॉन्टैक्ट कर कर आप जानकारी ले सकते हैं। ये test series के लिए भी अवेलेबल है पेड ग्रुप हमारा, और कंप्लीट स्टडी मटेरियल के लिए भी। इसके साथ ही अगर आपने अभी तक हमारे फ्री टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया है तो उसको तुरंत ज्वाइन कर लीजिए और ये काफ़ी बेनिफिशियल रहेगा, आपको एग्जाम से रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन इसमें मिल जाएगी। आइए तो अब हम स्टार्ट करते हैं अपने क्वेश्चंस के साथ। फर्स्ट क्वेश्चन में हमें बताना है कौन सा करेक्टली मैच्ड है। तो इसमें कौन सा करेक्टली मैच्ड होगा, सारे ऑप्शंस देख लीजिए, जल्दी से बताइए कौन सा होगा। इसमें जो करेक्ट है वो है ग्वालियर अभिलेख भोज प्रतिहार से, क्योंकि हाथी गुम्फा अभिलेख का संबंध किससे है? खारवेल से। ऐहोल अभिलेख का संबंध है पुलकेशिन सेकंड से, और जूनागढ़ अभिलेख, इसको आपने अवश्य ही बहुत बार सुना होगा क्योंकि एग्जाम में बहुत बार पूछा जा चुका है, इसका कनेक्शन है रुद्रदमन से। ठीक है, तो ये फर्स्ट क्वेश्चन हो गया हमारा। सिर्फ यही नहीं है कि हम जो क-, गलत आंसर है या जो सही आंसर है उसी को देखें, सारे ऑप्शंस हमें पता होने चाहिए ताकि अगर एग्जाम में ऐसा कोई भी क्वेश्चन आ जाए तो हमारा गलत नहीं होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा आ जाता है कि कौन सी पुर्तगाली सरकार के मुख्यालय को गोवा ले गया था, कौन इनमें से ले गया था? तो ये ले गए थे नूना डी कुना। ये 1929 में इनको बनाया गया था गवर्नर, और उसके बाद 1930 में इन्होंने कोचीन से ले कहाँ ट्रांसफ़र कर दिया था मुख्यालय का? गोवा में। ठीक है, आगे बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। इसमें फिर से हमें बताना है कौन सा सही सुमेलित है। तो जो सही सुमेलित है वो कौन से हैं? वो है रंगपुर गुजरात का काठियावाड़ में है और आलमगीरपुर उत्तर प्रदेश में है। ये दोनों ही हमारे गलत हैं क्योंकि कोट दीजी जो है वो सिंध पाकिस्तान में पड़ता है और धौलावीरा हमारा पड़ता है गुजरात के कक्ष, कच्छ में। ठीक है, तो करेक्ट ऑप्शन इसमें हमारा कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी, यानी 1 एंड 2।
राइट। नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जो 1717 का फर्रुख सियर का शाही फरमान था, इसके संदर्भ में कौन सी स्टेटमेंट हमारी इनकरेक्ट है। पहले में कहा गया है कि जो भी सिक्के बम्बई में ढाले जाते थे इनको पूरे मुगल साम्राज्य में वैलिड कर दिया गया था। दूसरी स्टेटमेंट में कहा गया है कि ईस्ट इंडिया जो कंपनी थी इसने कलकत्ता में राजस्व वसूली के जो अधिकार थे अपने उनको ख़त्म कर दिया था। और तीसरी स्टेटमेंट में कहा गया है बंगाल में कंपनी को तीस हज़ार वार्षिक रकम के बदले मुक्त व्यापार की छूट मिल गई थी। और फोर्थ स्टेटमेंट है कि दस हज़ार रुपये वार्षिक देने के बदले में उन्होंने सूरत के सभी करों से मुक्ति पा ली थी, राइट। तो इसमें जो इनकरेक्ट है वो है हमारा ऑप्शन नंबर बी, क्योंकि उन्होंने अधिकार समाप्त नहीं किए थे, राजस्व वसूली अभी भी ईस्ट इंडिया कंपनी के पास ही थी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, फिफ्थ क्वेश्चन। इसमें फिर से हमें एक बार गलत स्टेटमेंट बतानी है, किससे रिलेटेड? अलीनगर संधि से रिलेटेड। पहली बार कहा गया है पहले स्टेटमेंट में कि जो सिराजुद्दौला थे उन्होंने उनको कलकत्ता पर आक्रमण करने का जो हर्जाना था वो अंग्रेज़ों को देना पड़ा था। दूसरी स्टेटमेंट में कहा गया है कि जो कंपनी को मुगल बादशाह के फरमान के अनुसार व्यापारिक सुविधाएँ फिर से एक बार दे दी गई थी। और तीसरी स्टेटमेंट में कहा गया है कि कलकत्ते में सिक्के ढालने की अनुमति उनको नहीं मिली थी। तो इस क्वेश्चन में हमारा स्टेटमेंट कौन सा सही होगा? इसमें सही है ऑप्शन नंबर सी, केवल थर्ड स्टेटमेंट ही, सॉरी इसमें हमें गलत बताना था, तो इसमें हमारी केवल थर्ड स्टेटमेंट ही गलत है, फर्स्ट और सेकंड स्टेटमेंट्स बिल्कुल सही है, राइट। तो इसमें गलत कथन पूछा गया है और केवल तीसरा जो कथन है वो गलत है, बाकी फर्स्ट और सेकंड सही है, इसलिए हमारा ऑप्शन कौन सा होगा? ऑप्शन नंबर सी। और ये जो अलीनगर की संधि है ये हुई थी फरवरी 1757 में, राइट। आगे बढ़ते हैं, इस क्वेश्चन में जो स्टेटमेंट्स दिए गए हैं उनको देख लेते हैं एक बार। इसमें कहा गया है कि जो उपनिषद हैं उसमें कर्मकांडों की निंदा की गई है और केवल ज्ञान पर बल दिया गया है। और जो हमारे अरण्यक हैं, आरण्यक, उसमें क्या कहा गया है कि यज्ञ और बलि के स्थान पर इन्होंने तप को महत्व दिया है। तो ये दोनों ही स्टेटमेंट्स हमारे सही हैं, यानी कि ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन में करेक्ट या इनकरेक्ट क्या पूछा गया है इसको थोड़ा ध्यान दीजिएगा। अगर मुझसे बोलने में कुछ गलती हो जाए तो आप एक बार क्वेश्चंस को भी ध्यान से पढ़ लीजिएगा। फिर हम देखते हैं बौद्ध संगीतियों में कौन सा सही सुमेलित है। जो प्रथम है क्या वो राजगीर में हुई थी? बिल्कुल सही है। जो द्वितीय है वो कहाँ हुई थी? पाटलिपुत्र में? नहीं, वो हुई थी वैशाली में। थर्ड कहाँ हुई थी? थर्ड हुई थी पाटलिपुत्र में और चतुर्थ जो थी वो हुई थी कुंडलवन में, कश्मीर में, ठीक है। और ये कुषाण शासक कनिष्क के समय पर हुई थी। ये क्वेश्चन भी हो गया हमारा।
नेक्स्ट देख लेते हैं। देखिए ऐसे क्वेश्चंस काफ़ी बार पूछ लिए जाते हैं जो हमें नहीं आते हैं, लेकिन हम अगर थोड़ा सा दिमाग लगाएं तो हमारे आंसर सही हो सकते हैं। देखिए दंडपाल की बात की जा रही है, दंड कौन देता है? पुलिस विभाग ही दंड देता है। तो ये इस तरह से आप लर्न कर सकते हैं, ये स्टेटमेंट करेक्ट है। दूसरी बात है समाहर्ता, राजो राजस्व एकत्र करते थे जो अधिकारी, उनको कहा जाता था, ये भी बिल्कुल सही है। और फिर तीसरा कहा जा रहा है आंकड़ा अध्यक्ष, खानों का अधिकारी। देखिए अब जैसे आंकड़ा अध्यक्ष है ये तो लर्न करना पड़ेगा, लेकिन फर्स्ट और सेकंड आप कुछ रिलेट कर कर याद रख सकते हैं। इसमें कौन सा हमारा स्टेटमेंट सही होगा? ये तीनों ही करेक्टली मैच्ड हैं और ये इसलिए ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। इसमें मौर्यकालीन समाज की बात की जा रही है और इसमें कहा गया है कि जो भी महिलाएं वैश्यावृत्ति करती थीं स्वतंत्र रूप से, उनको रूपा जीवा कहा जाता था। और इसमें सती प्रथा उस समय पर मौजूद थी, साथ ही जो सामान्य जनता थी उनकी भाषा पाली थी। तो इसमें जो कौन सा करेक्ट होगा जल्दी से बताइए कौन सा करेक्ट होगा। इसमें जो हमारा करेक्ट होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, राइट, क्योंकि ये तीनों ही स्टेटमेंट्स करेक्ट हैं। और जो पढ़ा लिखा वर्ग था, जो शिक्षित वर्ग था, उनकी जो भाषा थी वो थी संस्कृत, लेकिन जो नॉर्मल लोग थे वो पाली में बात करते थे। उसके बाद ये जो सती प्रथा का उल्लेख कहाँ मिलता है हमको, ये हमें बुद्धिस्ट और ग्रीक जो एविडेंसेस हैं उनसे पता चलता है कि उस समय पर भी सती प्रथा का प्रचलन था। ठीक है, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। ये सातवाहनों से रिलेटेड है। इसमें कहा गया है कि इनकी जो राजकीय भाषा थी वो संस्कृत थी और जो राज सिंहासन था उनका, उसका जो उत्तराधिकारी होता था वो उनका पुत्र होता था। तो इसमें से कौन सा स्टेटमेंट हमारा सही है? केवल स्टेटमेंट टू सही है, क्योंकि इनकी भाषा संस्कृत ना होकर कौन सी थी? प्राकृत। ठीक है, ये लैंग्वेजेस बहुत इंपॉर्टेंट है, किसकी कौन सी थी, तो ध्यान से सुनिएगा। और ये प्राकृत भाषा थी, लेकिन इसकी लिपि जो थी वो थी ब्राह्मी। ब्राह्मी लिपि में ये लोग प्राकृत भाषा में का यूज़ करते थे, वही इनकी राजकीय भाषा थी। आगे देखते हैं, एक बार फिर से हमें देखना है कौन सा सही सुमेलित है। पल्लव सिंह विष्णु बिल्कुल सही है, चंदेल नन्नुक ये भी सही है, कलचुरी दंतिदुर्ग क्या ये सही है? ये सही नहीं है, क्योंकि कलचुरी का कौन था? कोल्लम, और दंतिदुर्ग का संबंध था राष्ट्रकूट वंश जो था उससे, राइट। तो ऑप्शन कौन सा सही हो जाएगा हमारा? ऑप्शन नंबर ए, यानी one and two are correct. Then next question पे आ जाते हैं हम। ये बुक्स है, कौन सी करेक्टली मैच्ड है बुक? इन बुक्स में अगर हम देखें तो तारीख फ़िरोज़ शाही जो है वो किसने लिखी है? सुलेमान ने लिखी है? बिल्कुल नहीं, इन्होंने नहीं लिखी है, ये लिखी है जियाउद्दीन बर्नी ने। ठीक है, और जो सुलेमान थे उनकी जो फेमस बुक है वो है अल हिंद वल हिंद। कौन सी है? अल हिंद वल हिंद। और नूह सिपर अमीर खुसरो ने लिखा है, बिल्कुल सही है। और फुतूह सलातीन ये इसामी ने लिखी है, ये भी बिल्कुल सही है। तो करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन नंबर बी। ये बुक्स काफ़ी बार पूछी जाती हैं तो इनको लर्न कर लीजिएगा ताकि कोई भी बुक पूछी जाए तो आपका गलत नहीं होना चाहिए। थर्टीन क्वेश्चन में आ जाते हैं हम। ये इल्तुतमिश के संबंध में पूछा गया है कि इल्तुतमिश द्वारा कौन से कार्य किए गए थे। इन्होंने भारत में मकबरा निर्माण जो था उसको प्रारंभ किया था, जीतल व टंका का प्रचलन किया था या इक्तादारी प्रथा प्रारंभ की थी। तो कौन सा इसमें ऑप्शन सही होगा? इसमें ऑप्शन ये तीनों ही सही है क्योंकि ये सभी चीज़ें इल्तुतमिश द्वारा ही शुरू की गई थी। राइट, आगे बढ़ जाते हैं। ये जो सुधार दिए हुए हैं वो कौन से शासक ने करवाए थे, स्टार्ट करवाए थे? क्या सुधार है कि इन्होंने सैनिक जो थे उनको नकद वेतन देना शुरू कर दिया था और इन्होंने खम्स का जो शेयर था राज्य में उसकी वृद्धि कर दी थी राज्य के हिस्से में, और सेना में दाग और हुलिया प्रथा इन्होंने प्रारंभ की थी। तो अगर आपको इनमें से कोई भी एक पता होगा प्रोविजन किसने स्टार्ट करवाया था तो आप उसका करेक्ट आंसर टिक कर सकते हैं। यहाँ पर हमारा कौन सा आंसर करेक्ट होगा? ये होगा अलाउद्दीन खिलजी, क्योंकि ये हमें पक्का पता है कि दाग और हुलिया जो प्रथा है वो इन्होंने ही शुरू करवाई थी। ठीक है, तो करेक्ट आंसर अलाउद्दीन खिलजी होगा यहाँ पर। मोहम्मद बिन तुगलक से बिल्कुल भी कंफ्यूज मत होइएगा। आगे बढ़ते हैं। फिफ्टींथ क्वेश्चन में कहा गया है कि जो सिकंदर लोदी थे इन्होंने फारसी भाषा में कविताएँ लिखी हैं, उसको क्या कहा गया है? देखिए ऐसे ही ऑप्शन एग्जाम में आते हैं जो सब एक तरह के लगेंगे आपको और फिर आप कंफ्यूज हो जाएंगे, इसलिए करेक्ट आंसर को ध्यान से सुनिएगा। करेक्ट आंसर है गुलरुखी, ऑप्शन नंबर सी। गुलमुखी, गुलरुखी, गुलमु गुलमुखी, इस तरह से हम कंफ्यूज हो जाते हैं। करेक्ट आंसर क्या है? Gulrukhi, option number C. Sixteen question में आते हैं, एलोरा की गुफाओं के संबंध में क्वेश्चन दिया गया है। कहा गया है कि ये सह्याद्री पर्वत श्रेणी में है और ये केवल बौद्ध धर्म से संबंधित है और इनका जो निर्माण हुआ था वो पाँचवीं से ग्यारहवीं शताब्दी के बीच हुआ था। तो क्या जो एलोरा की गुफाएं हैं वो केवल बौद्ध धर्म से संबंधित है? बिल्कुल भी नहीं, ये हिंदू धर्म से भी संबंधित है, जैन से भी संबंधित है और बुद्धिस्ट से भी संबंधित है। टोटल ये थर्टी टू गुफाएं हैं, जिसमें बुद्धिस्ट गुफाएं हैं सोलह और सॉरी बुद्धिस्ट हैं बारह और जो ब्राह्मणों से हिंदू गुफाएं जो हैं वो हैं लगभग चौदह और जैन हैं लगभग चार। ठीक है, तो हमारा कौन सा ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा? इसमें हमारा करेक्ट ऑप्शन होगा option number C, one and three, केवल सेकंड वाला रॉन्ग है। नेक्स्ट देख लेते हैं, फिर मंदिर स्थापत्य की से रिलेटेड दो स्टेटमेंट्स दी गई हैं। इसमें कहा गया है कि जो उड़ीसा शैली है, जो उड़ीसा स्टाइल है मंदिर स्थापत्य की, उसमें मंडप को क्या कहा गया है? जगमोहन। और जो खजुराहो स्टाइल ऑफ टेम्पल्स है इसको काफ़ी ऊंचे चबूतरों पर बनाया गया था। तो इनमें से कौन सी स्टेटमेंट हमारी सही है? ये दोनों ही सही हो जाएंगी, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। एंड खजुराहो टेम्पल्स किसके साथ, किसके द्वारा बनवाए गए थे? ये बनवाए गए थे चंदेल रूलर्स के द्वारा। ठीक है, चंदेल रूलर्स।
नेक्स्ट क्वेश्चन है बनी ठनी। बनी ठनी पेंटिंग्स का नाम आपने सुना होगा, अब इसका संबंध किससे है, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका संबंध है किशनगढ़ शैली से, ठीक है। इसमें क्या था, बेसिकली जो राजा थे सावंत सिंह और उनकी जो प्रेमिका थी बनी ठनी, उससे रिलेटेड ये चित्रकला है, ठीक है। तो दो तीन बार देख लीजिए बनी ठनी का किससे रिलेशन है, किशनगढ़ शैली से, राइट। आगे देखते हैं इंडो इस्लामिक वास्तुकला, इसके संदर्भ में कौन सा स्टेटमेंट सही नहीं है। तो इसमें मीनारों का प्रयोग किया जाता था, अलंकरण के लिए अरेबस्क विधि का यूज़ किया जाता था और मानव और पशु आकृतियों का प्रयोग किया गया है। ये स्टेटमेंट बिल्कुल गलत है, क्योंकि जो इन इस्लामिक जो आर्किटेक्चर था उसमें जीवित चीज़ों को का चित्रण का प्रयोग नहीं किया जाता था, उनकी, उनका अलंकरण में प्रयोग नहीं किया जाता था, एकदम ये बैन था, इसलिए ये स्टेटमेंट गलत हो जाएगी। और ये लास्ट स्टेटमेंट भी सही है। इसमें क्या कहा गया है कि मेहराब और गुंबदों का प्रयोग किया जाता था, बिल्कुल सही है, तो करेक्ट नहीं में ऑप्शन सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है हमारा मूर्ति कला की मथुरा शैली से संबंधित। इसमें कहा गया है कि ये सफ़ेद संगमरमर पत्थर से बनाई गई थी, केवल ये हिंदू धर्म से संबंधित है और ये कुषाण जो शासक थे उनका इनको संरक्षण मिला था। इसमें कौन सा ऑप्शन सही होगा? इसमें होगा हमारा ऑप्शन नंबर सी सही होगा, केवल थर्ड वाला। बाकी दोनों क्यों नहीं सही है? क्योंकि जो मथुरा शैली थी इसकी जो मूर्तियां हैं वो संगमरमर में नहीं मिली हैं, सफ़ेद संगमरमर में नहीं बनी है, किसमें बनी है? चित्तीदार लाल बलुआ पत्थर में, ठीक है। एंड ये सिर्फ हिंदू धर्म से संबंधित ना होकर हिंदू, जैन और बुद्धिस्ट तीनों ही धर्मों से संबंधित थी, ठीक। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं हमारा ट्वेंटी फर्स्ट क्वेश्चन। ये क्वेश्चन जो है हमारा ये ट्रीटी ऑफ सुगौली से संबंधित है। ये काफ़ी ज़्यादा अभी न्यूज़ में रही है और इसकी बहुत प्रोबेबिलिटी है कि एग्जाम में पूछी जाए। तो इसके पॉइंट्स दिए गए हैं, इसमें हमें देखना है कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है। इसके तहत कहा गया है कि जो काठमांडू था उसमें एक ब्रिटिश रेजिडेंट को रखा गया था और उसके बाद गढ़वाल और जो कुमायूं जिले थे वो अंग्रेज़ों को प्राप्त हो गए थे इसी ट्रीटी ऑफ सुगौली से। और तीसरी स्टेटमेंट में कहा गया है कि नेपाल ने सिक्किम पर से अपना अधिकार इसी समय पर इसी ट्रीटी के द्वारा खो दिया था। ये हुई कब थी? ये हुई थी 1816 में, मार्च 1816 में जो एंग्लो नेपाल वॉर था उसके ख़त्म होने के बाद ये ट्रीटी हुई थी, राइट। तो ऑप्शन हमारा कौन सा सही हो जाएगा? इसमें ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। सारे ही स्टेटमेंट्स बिल्कुल सही हैं। इसमें कहा गया है कि जो ज़मीन का मालिकाना हक था वो किसानों को दिया जाएगा, ठीक है। फिर दूसरी स्टेटमेंट में कही गई है कि ये एंसेस्ट्रल होगा और ट्रांसफरेबल होगा, ठीक है। जो भी पिता के बाद पुत्र को ये अधिकार मिल जाएगा इस सेटलमेंट के अंतर्गत कि वो भूमि को अपने अंतर्गत रखे। नेक्स्ट में कहा गया है कि लगान को हमेशा एक ही निश्चित उसमें रखा जाएगा, इसको बढ़ाया घटाया नहीं जाएगा। और लास्ट स्टेटमेंट में कहा गया है कि ये कॉर्नवालिस के समय पर अस्तित्व में आई थी। तो इसमें से सही नहीं स्टेटमेंट पूछा गया है। पहली स्टेटमेंट सही नहीं है हमारी, क्योंकि इसमें किसानों को नहीं बल्कि ज़मींदारों को दिया गया था मालिकाना हक, राइट।
नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। इसमें ये कहा गया है कि कौन सा नेतृत्व करता था अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का। तो ये इजी क्वेश्चन है, आपको पता होना चाहिए, और आप चाहें तो इसको पहले कमेंट करके कमेंट सेक्शन में इसका आंसर लिख दीजिए ताकि पता रहे कि मैंने जो बताया उससे आपका आंसर मैच कर रहा है या नहीं। तो गोरखपुर के गजाधर सिंह नहीं थे, बरेली के सॉरी गोरखपुर के गजाधर सिंह थे, दोनों गा गा से हैं तो ऐसे लर्न कर सकते हैं। बरेली के खान बहादुर थे, बिल्कुल सही। इलाहाबाद के तात्या टोपे ना होकर लियाकत अली खान थे, ठीक है। और तात्या टोपे का संबंध किससे था? कानपुर से, राइट। और फैज़ाबाद का संबंध से संबंधित थे मौलवी अहमदुल्ला। तो इसमें हमारा करेक्ट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? हमारा होगा correct option option number one two three, correct option हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। एक मिनट, इस क्वेश्चन में पूछा गया है इनकरेक्ट कौन सा है, तो हमारा करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा सी, क्योंकि यही केवल इनकरेक्ट है थर्ड वाला, और बाकी ये सारे ही सही हैं। इनकरेक्ट और करेक्ट में थोड़ा ध्यान दीजिएगा, ये तीनों हमारे सही हैं और ये गलत है, इसलिए ऑप्शन हमारा सी रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में बात की गई है, फिर से इन इंसिडेंट्स को हमें क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में लगाना है, तो हम पहले देख लेते हैं कौन सा इंसिडेंट किस ईयर में हुआ। ये हुआ है हमारा पाँच फरवरी 1922 को, जल चौरी चौरा का कांड। और जलियांवाला बाग जो इंसिडेंट है ये हुआ था तेरह अप्रैल 1919 में। रॉलेट सत्याग्रह भी 1919 में हुआ था, लेकिन ये इससे पहले हुआ था, ये मार्च में हुआ था। और चंपारण सत्याग्रह हुआ था 1917 में। तो अब बताइए कौन सा इसमें सीक्वेंस सही होगा। इसमें जो हमारा सही सीक्वेंस है वो है option number B, four three two one, right. फिर आता है कि the philosophy of the bomb, ये काफ़ी फेमस बुक है, कई बार पूछी जा चुकी है एग्जाम्स में। ये किसने लिखी है? ये लिखी है भगवती चरण वोहरा ने, ठीक है। फिर अगले क्वेश्चन को देख लेते हैं। अगले क्वेश्चन में कहा गया है कि जो ब्रह्म समाज था उससे संदर्भित कुछ पॉइंट्स दिए गए हैं। कह रहे हैं कि पहले स्टार्टिंग में उसका नाम ब्रह्म समाज सभा था और इसमें मूर्ति पूजा भी होती थी और इसमें एक ईश्वरवाद यानी मोनोथीज्म में विश्वास किया जाता था। तो इसमें मूर्ति पूजा बिल्कुल भी नहीं होती थी, इस पर कोई भी मान्यता नहीं थी, इसलिए करेक्ट ऑप्शन होगा वन एंड थ्री। किसमें दिया हुआ है? ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट हो गया, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। बटलर कमेटी, बटलर कमेटी का संबंध है भारतीय सरकार तथा देशी राज्यों के मध्य संबंध को सुधारने से। तो आप इस थोड़ा बटलर बटरिंग से लेकर आप देख सकते हैं कि भारत की जो सरकार थी वो देशी राज्यों के साथ थोड़ा मेल मिलाप करना चाहती थी। इस तरह से आप ये दोनों चीज़ें को रिलेट कर कर लर्न कर सकते हैं। ये बनी थी 1927 में, राइट। फिर आता है भारत छोड़ो आंदोलन, इसका समर्थन किसने नहीं किया था? तो किसने नहीं किया था? Hindu Mahasabha, Unionist Party of Punjab, Communist Party of India, इन तीनों ने ही इसका समर्थन नहीं किया था, इसलिए ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। फिर थर्टीएथ क्वेश्चन में आ गए हैं हम।
ब्लू मून देखिए, अगर आपने geography पढ़ी है और ब्लू मून के बारे में पढ़ा है तो ये आंसर इजी है, आपको कर लेना चाहिए। इसमें कहा गया है कि ब्लू मून के समय जो चंद्रमा है वो ब्लू हो जाएगा, यानी नीला हो जाएगा। तो क्या ऐसा होता है? और दूसरी स्टेटमेंट में कहा गया है कि एक जो कैलेंडर माह होता है तो उसमें जब दो पूर्णिमाएँ होती हैं तो जो सेकंड वाली होती है उसको ब्लू मून कहा जाता है। तो इसमें हमारा करेक्ट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर बी, क्योंकि केवल ही ये वाली स्टेटमेंट सही है और ऐसा कुछ भी नहीं है कि चंद्रमा ब्लू हो जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पर आ जाते हैं हम। इसमें हमें देखना है कौन सा सही सुमेलित है। तो सुंडा जलडमरू मध्य जो है, सुंडा स्ट्रेट, ये जावा सी और इंडियन ओशियन के बीच में है, बिल्कुल सही बात है। और जो बेरिंग स्ट्रेट है ये बेरिंग सागर और चुक्सी सागर के बीच में है। और जो युकाटन स्ट्रेट है ये मैक्सिको की खाड़ी और कैरेबियन सी के बीच में है। ये तीनों ही बिल्कुल करेक्ट है, इसलिए हमारा करेक्ट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा, option number D, right. Next question की तरफ बढ़ते हैं अब हम। थर्टी सेकेंड क्वेश्चन हमारा, इसमें हमें पहचानना है कि कौन सी कोल्ड करंट है। देखिए, एक इजी सी ट्रिक बता देती हूँ। कोल्ड इस सी से आता है और कैलिफोर्निया और कैनरी दोनों ही सी से हैं, तो ये दोनों कोल्ड करंट हैं और अलास्का जो है वो हमारा एक वार्म करंट है। तो इसमें हमारा करेक्ट ऑप्शन कौन सा होगा? इसमें करेक्ट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी टू एंड थ्री। इस तरह से आप कोल्ड को कैलिफोर्निया और कैनरी को समझ सकते हैं, राइट। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। ये क्वेश्चन हमारा कोरल रीफ से रिलेटेड है। इसमें कहा गया है कि ये जो कोरल रीफ होता है यानी कि प्रवाल भित्ति, इनका जो विकास है वो केवल जब स्वच्छ जल होता है तभी होता है। और इसमें कहा गया है कि जो सी वेव्स और करंट्स होते हैं वो इनके डेवलपमेंट के लिए काफ़ी बेनिफिशियल होते हैं और इनके लिए बेस्ट जो टेम्परेचर होता है वो 20 से 25 डिग्री होता है। तो इसमें जो हमारा करेक्ट ऑप्शन होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी टू एंड थ्री। पहला स्टेटमेंट इसलिए नहीं सही होगा क्योंकि जो कोरल रीफ्स हैं उनके लिए ना ही एक्सेसिव सॉल्ट होना चाहिए पानी में और उसके लिए ना ही एकदम कम्प्लीटली फ्रेश वाटर होना चाहिए, दोनों ही चीज़ें हार्मफुल होती हैं, राइट। तो कौन सा स्टेटमेंट सही हो गया है? Two and three, option number B. फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ गए हैं अब हम लोग। अब फिर से हमें बताना है कौन सा करेक्टली मैच्ड है। तो इन तीनों में जो करेक्टली मैच्ड है वो है ऑप्शन नंबर ए, यानी one and two correctly matched है। चिनूक रॉकी पर्वत के पूर्वी ढाल पर है और फॉन जो है वो आल्प्स पर्वत के उत्तरी ढाल पर है। लेकिन जो सिराको दी गई है ये मध्य अमेरिका में बिल्कुल भी नहीं है, ये सहारा डेजर्ट से उठती है और मेडिटेरेनियन सी को क्रॉस कर कर स्पेन और इटली में इससे वर्षा होती है, ठीक है। इसीलिए इसको ब्लड रेन भी कहा जाता है। इसको सिराको को ही क्या कहा जाता है? ब्लड रेन। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ध्यान रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, फिर से एक बार मैं देखना है कि कौन सा सही सुमेलित है। इसमें जो सही सुमेलित नहीं है वो है option number three, point number three नहीं सु-, सही सुमेलित है, क्योंकि जो ग्रैबो है उसका चेंज होता है वो सर्पेंटाइन रॉक में। किसमें? सर्पेंटाइन रॉक में। और बालू का पत्थर यानी कि सैंडस्टोन, क्वार्ट्जाइट और ग्रेनाइट नीस, ये दोनों बिल्कुल सही है। ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है।
फिर हम आगे बढ़ते हैं, आगे देखते हैं रिकम्बेंट यानी कि परिवलन, इसका संबंध किससे है? ये दोनों ही स्टेटमेंट्स देखिए इसका संबंध कौन सी स्टेटमेंट से। पहले में कहा गया है कि जो वलन होता है, जो फोल्ड होता है, बेसिकली जो फोल्ड्स होते हैं उनकी जो भुजाएं वो एक दूसरे के पैरेलल होती हैं और हॉरिजॉन्टल होती हैं, क्षैतिज होती हैं और समानांतर। दूसरे में एक एग्जाम्पल दिया गया है कैरिक कैसल पर्वत का, जो परिवलन यानी रिकम्बेंट का एग्जाम्पल है। तो इसमें से कौन सी स्टेटमेंट सही है? थर्टी सिक्स में हमारे दोनों ही स्टेटमेंट्स बिल्कुल सही हैं, इसलिए हमारा करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। ये एग्जाम्पल है इसका, लर्न कर लीजिएगा, कैरिक कैसल पर्वत, और ये ब्रिटेन में है, ये भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। आगे देख लेते हैं, इसमें से हम देखते हैं कौन सा सुमेलित है, कौन सा इसमें सही सुमेलित है। देखिए किलायु ज्वालामुखी आपने बहुत सुना होगा, किलायु वॉल्केनो, ये हवाई द्वीप में है, ना कि इंडोनेशिया में, और मेरापी इंडोनेशिया में है। तो अगर आपको ये लर्न नहीं है तो दो तीन बार देख लीजिए, एक दो बार बोल लीजिए, ताकि अगर एग्जाम में आए तो आपका गलत ना हो। Merapi Indonesia and Kilauea Hawaii, और कोलिमा जो है वो पश्चिमी मैक्सिको में है, ये बिल्कुल सही है, इसलिए करेक्ट ऑप्शन कौन सा होगा? Option number C, right. Next देख लेते हैं, इसमें कहा गया है कौन सा जो स्थल रूप है लैंडफॉर्म, ये पवन के द्वारा बनता है, यानी विंड से बनता है। यार्डंग और बारखन ये दोनों ही विंड से बनते बने हुए लैंडफॉर्म्स हैं, बेसिकली डेजर्ट्स में देखे जाते हैं। और फियोर्ड जो है ये विंड से नहीं बना है, ये बना है ग्लेशियर से, और स्टैक बना है वेव इरोजन से। इसलिए हमारा करेक्ट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी, यानी वन एंड टू करेक्ट है। ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि ऐसे क्वेश्चंस थोड़े डिफिकल्ट होते हैं और अगर आपने इसको नहीं पढ़ा है तो आप इसको सॉल्व नहीं कर सकते हैं, इसलिए इनको बहुत ध्यान से सुनिएगा। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। इसमें से फिर हमें देखना है कौन सा करेक्टली मैच्ड है। पहले में कहा गया है कि जो रॉकी पर्वत है वो उसकी जो सर्वोच्च चोटी हाईएस्ट पीक है वो माउंट एल्बर्ट है, आल्प्स की माउंट ब्लैंक और यूराल की गोरा वेलुखा। ये दोनों ही बिल्कुल सही हैं, लेकिन गोरा वेलुखा इसकी ना होकर किसकी है? अल्टाई माउंटेन्स की है गोरो, गोरा वेलुखा। और यूराल पर्वत का जो हाईएस्ट पीक है वो है गोरा नेरोडान्या, गोरा नेरोडान्या, ठीक है। और वेलुखा किसकी है? ये है अल्टाई माउंटेन्स की, राइट। तो इसमें हमारा करेक्ट ऑप्शन देख लेते हैं कौन सा होगा। वन एंड टू करेक्ट है, तो कौन, कौन सा ऑप्शन जा रहा है? ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो गया। देन नेक्स्ट क्वेश्चन पर आ जाते हैं हम लोग। इस क्वेश्चन में महासागरीय धाराओं के संदर्भ में कुछ स्टेटमेंट्स दिए हुए हैं। इस क्वेश्चन में कहा गया है कि जो हमारा नॉर्दर्न हेमिस्फीयर है, जो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर है उसमें जो कोरियोलिस फोर्स की वजह से उसका जो डायरेक्शन है वो हो जाता है राइट हैंड साइड पर, और सदर्न हेमिस्फीयर में कोरियोलिस फोर्स की वजह से करंट का डायरेक्शन हो जाता है लेफ्ट हैंड साइड पर। तो हमें बताना है क्या ये स्टेटमेंट सही है कि गलत है। दूसरी स्टेटमेंट में कहा गया है कि जो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर है उसका डायरेक्शन ऑफ करंट जो होता है वो किसके हिसाब से चेंज होता है? Change in the direction of monsoon winds. उत्तरी महासागर की धाराओं का जो भी दिशा है वो मानसूनी हवाओं की दिशा के साथ ही परिवर्तित होती है। तो इसमें से कौन सा स्टेटमेंट सही है? ये दोनों ही स्टेटमेंट्स हमारे बिल्कुल सही हैं, इसलिए हमारा इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है।
अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन कुडप्पा चट्टानों से रिलेटेड है। पहली बात है कि एक सेडिमेंट्री रॉक है, सेडिमेंट्री रॉक है, और दूसरे में कहा गया है इसमें फॉसिल्स नहीं है, जीवाश्म नहीं पाए जाते हैं। देखिए अगर आपने रॉक्स पढ़े हुए हैं तो आपको पता होगा कि जो सेडिमेंट्री रॉक्स होते हैं इसमें फॉसिल्स पाए जाते हैं, लेकिन कुडप्पा में फॉसिल्स नहीं पाए जाते हैं और ये एक सेडिमेंट्री यानी अवसादी चट्टान भी है। इसलिए हमारा करेक्ट ऑप्शन इसमें से कौन सा हो जाएगा? इसमें हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है, यानी दोनों ही चीज़ें बिल्कुल, दोनों ही स्टेटमेंट सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। फिर से एक बार सही सुमेलित बताना है हमें। लोकटक झील कहाँ पर है? जल्दी से कमेंट सेक्शन में बताइए कि लोकटक झील कहाँ है। मैंने ये बता दिया कि मेघालय में नहीं है। तो ये कहाँ पर सिचुएटेड है? ये सिचुएटेड है हमारी मणिपुर में, राइट। और कांजली झील बिल्कुल सही पंजाब में है, और सस्टम कोट्टा ये झील है हमारी केरला में, राइट। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ पर? यहाँ पर फोर्टी सेकेंड का करेक्ट करेक्ट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर बी, केवल ये जो कांजली झील है ये पंजाब में है। फोर्टी थर्ड क्वेश्चन की तरफ आते हैं। खरीफ क्रॉप कौन सा है? देखिए ये खरीफ क्रॉप होते कौन से हैं? वो होते हैं जिनको जून और जुलाई, अभी चल रहा है जून, इस समय पर इनको बोया जाता है और सितंबर अक्टूबर के समय पर इनको काट लिया जाता है, ठीक है। फिर हम इनको यूज़ कब करते हैं? विंटर्स के, विंटर्स में। वहीं दूसरी जगह आते हैं राबी क्रॉप्स। राबी क्रॉप्स को अक्टूबर नवंबर के माह माह में क्या किया जाता है? बोया जाता है और उसके बाद अप्रैल मई में इनको काट लिया जाता है। तो राबी क्रॉप्स कब यूज़ होते हैं? समर्स में, राइट। इस तरह से थोड़ा समझ लीजिए क्योंकि ऐसे क्वेश्चन आ जाते हैं, काफ़ी ईजी होते हैं लेकिन तब भी हम कंफ्यूज हो जाते हैं। तो इसका हमारा करेक्ट ऑप्शन क्या होगा? इसमें करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन नंबर ए, यानी वन एंड टू जो है वो हमारे खरीफ क्रॉप्स हैं, बाकी ये दोनों कौन से हैं? ये राबी क्रॉप्स हैं, राइट। फिर अगला क्वेश्चन है कि कौन सा सही सुमेलित है? जो कॉफ़ी बोर्ड है वो कोट्टायम केरला में, मसाला बोर्ड कोची में और चाय बोर्ड कोलकाता में। इसमें जो सही है वो है हमारा ऑप्शन नंबर बी, क्योंकि कॉफ़ी बोर्ड बेंगलुरु में है, बेंगलुरु कर्नाटका, राइट। और मसाला बोर्ड कोची, सबसे ज़्यादा मसाला केरला में, ऐसे आप कोची याद कर सकते हैं। और चाय बोर्ड कोलकाता, चाय बोर्ड कोलकाता, ठीक है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। जो स्वतंत्र भारत की पहली प्रथम बहुउद्देशीय परियोजना थी, फर्स्ट मल्टीपर्पज़ प्रोजेक्ट, वो था हमारा दामोदर घाटी परियोजना, 1948 में लाई गई थी, ठीक है। इसको जो यूएसए की टेनेसी घाटी परियोजना है उसके आधार पर शुरू किया गया था 1948 में। देन नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किसे कौन सा प्लैनेट ऐसा है जिसको लघु ग्रह तंत्र कहा जाता है, लघु सॉरी लघु सौर तंत्र कहा जाता है, स्मॉल सोलर सिस्टम है वो अपने आप में, वो है हमारा जुपिटर। आपको पता होगा जुपिटर में ऑलमोस्ट 67 सैटेलाइट्स हैं और हमारे सोलर सिस्टम की सबसे बड़ी जो सैटेलाइट है गैनीमेड, वो भी किसकी सैटेलाइट है? जुपिटर की। और इसके एटमॉस्फेयर में हाइड्रोजन, हीलियम, मीथेन, अमोनिया ये सब पाए जाते हैं, ठीक है। तो ये क्वेश्चन हो गया।
नेक्स्ट क्वेश्चन आता है इंटरनेशनल डेट लाइन से रिलेटेड, यानी अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा। ये कहा गया है कि ये काल्पनिक रेखा है और ये स्थल, ये क्या ऊपर से गुजरती है और ये कई जगहों पर मुड़ी हुई है। ये बिल्कुल सही बात है कि कई जगहों पर मुड़ी हुई है, ये भी सही है कि ये काल्पनिक रेखा है, लेकिन ये स्थल के ऊपर से नहीं गुजरती है। इसलिए हमारा जो करेक्ट स्टेटमेंट होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी केवल दूसरी स्टेटमेंट ही सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है माओरी जनजाति। माओरी जनजाति का संबंध है न्यूजीलैंड से। किससे है? न्यूजीलैंड से। फिर ये कैपिटल्स और कंट्रीज दी हुई हैं, इसका हमारा करेक्ट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर सी। तो अब हम मैच कर लेते हैं। इरिट्रिया जो है उसकी कैपिटल है अस्मारा, जो सूडान है वो है खार्तूम, रवांडा है किगाली और घाना है अक्रा। ठीक है, तो ये कैपिटल्स थोड़ी पता होनी चाहिए, जैसे रवांडा की किगाली शायद आपको पता हो क्योंकि वहाँ पर एक कन्वेंशन हुआ था क्लाइमेट चेंज से रिलेटेड, तो ये हमने पढ़ा हुआ है। बाकी अगर आपको नहीं लर्न है तो लर्न कर लीजिए, दो तीन बार पढ़ेंगे आप आंसर एग्जाम में टिक कर पाएंगे, दो तीन बार एक बार पढ़ लीजिए बस। देखिए इस क्वेश्चन में कहा गया है कि society of integrated coastal management के संदर्भ में दो स्टेटमेंट्स दिए हुए हैं। पहले में कहा गया है कि ये देश में एकीकृत तटीय क्षेत्र प्रबंधन की जो भी गतिविधियाँ, जो भी एक्टिविटीज़ होती हैं उनको इम्प्लीमेंट करता है, और दूसरे में कहा गया है कि ये देश में ब्लू फ्लैग बीच प्रोग्राम को पहली बार इसके द्वारा लागू किया गया है। तो इसमें से कौन सा स्टेटमेंट हमारी सही होगी? इसमें सी सही होगा, यानी दोनों ही स्टेटमेंट सही है। Society of integrated coastal management, ये बेसिकली इसकी स्थापना ministry of environment forest and climate change के द्वारा की गई थी, और इसका उद्देश्य ये रखा गया है कि देश में जो भी कोस्टल एरियाज है उसमें सस्टेनेबल डेवलपमेंट यानी सतत विकास को बढ़ावा दिया जा सके, राइट। तो अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। इस क्वेश्चन में बीचेस को हमें मैच करना है जिनको ब्लू फ्लैग बीच के रूप में चिन्हित किया गया है साइकॉम के द्वारा। तो तेरह बीचेस हैं, वो आपको सबके नाम एक बार देखने पड़ेंगे ताकि आप भूलें नहीं। यहाँ पर हम देख लेते हैं, यहाँ पर जो चार दी हुई हैं इनमें से कौन सी सुमेलित है। इसमें आंसर होगा हमारा करेक्ट डी, यानी कि चारों ही सुमेलित हैं। शिवराजपुर बीच जो है वो गुजरात में, ऋषिकोंडा आंध्र प्रदेश, गोल्डन बीच ओडिशा और राधानगर अंडमान निकोबार द्वीप समूह में, राइट। तो ये सारी ही बीचेस करेक्टली मैच्ड हैं जो तेरह बीचेस के अंतर्गत आती हैं, ठीक है। फिर आता है फिफ्टी सेकेंड क्वेश्चन हमारा, इसमें हमें बताना है कौन सा सही मैच्ड है। देखिए मानस बायोस्फीयर रिजर्व जो है वो असम में है और नौकरेक मणिपुर में नहीं है, ये कहाँ है? मेघालय में है नौकरेक। और शेषाचलम बायोस्फीयर रिजर्व कहाँ पर है? आंध्र प्रदेश में। तो यहाँ पर थोड़ा ऑप्शंस में गड़बड़ है, कौन सुमेलित है पूछा गया है, तो इसमें होगा केवल वन, ठीक है। तो आप इसको कर लीजिए एंड टू को हटाकर ए ऑप्शन इसको करेक्ट मान लीजिए, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। इसमें कहा गया है कि मैन एंड बायोस्फीयर जो प्रोग्राम है उसके संदर्भ में स्टेटमेंट्स दिए हुए हैं। ये 1971 में यूनेप के द्वारा स्टार्ट किया गया था और इसमें 11 बायोस्फीयर रिजर्व्स इसके तहत शामिल हैं। देखिए यहाँ पर यूनेप नहीं दिया हुआ है तो आप समझ गए होंगे कि ये स्टेटमेंट गलत है, क्योंकि इसको दिया गया है कि ministry of environment forest and climate के द्वारा, जबकि मैंने आपको बता दिया है इसको यूनेप के द्वारा यूनाइटेड नेशंस एनवायरनमेंट प्रोग्राम के द्वारा स्टार्ट किया गया था। और ये दूसरा स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, इसलिए ऑप्शन नंबर बी हमारा यहाँ पर करेक्ट हो जाता है, राइट। इसको सॉरी यूनेप के द्वारा नहीं, इसे यूनेस्को के द्वारा स्टार्ट किया गया था, ठीक है। यूनेप मैंने गलत बोल दिया, ये यूनेस्को के द्वारा स्टार्ट किया गया था, जिसका फुल फॉर्म है United Nations Educational Scientific and Cultural Organization के द्वारा इसे शुरू किया गया था। तो फिर भी ये पहली स्टेटमेंट हमारी गलत ही है और दूसरा सही है, इसलिए ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। 1971 में इसको लॉन्च किया गया था और ये एक इंटर गवर्नमेंटल साइंटिफिक प्रोग्राम है, ठीक है। और इसका उद्देश्य ये है कि लोगों को, लोग और जो उनका पर्यावरण है उनके बीच के संबंधों को सुधारा जा सके, ठीक है। तो ये हो गया हमारा इसका answer correct B. Next question पे आते हैं हम। इसमें कहा गया है सफ़ेद जिराफ के संदर्भ में दो स्टेटमेंट्स दिए गए हैं। वर्तमान में केवल विश्व में एक ही सफ़ेद जिराफ बचा है और इसकी जो सफ़ेद कलर है वो है ल्यूसिज्म की वजह से। ये दोनों ही स्टेटमेंट्स करेक्ट हैं। अभी रिसेंटली देखा गया है कि ये तीन थे, इनकी संख्या तीन थी और दो को हंटिंग करके मार दिया गया केनिया में, इसलिए सिर्फ ये एक बचा है। तो ये दोनों ही इंपॉर्टेंट है स्टेटमेंट्स, ध्यान से पढ़िएगा। सी इसका करेक्ट ऑप्शन हो गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं अब हम। ये है convention of migratory species of wild animals C M S. इसके संदर्भ में कहा गया है कि इसको यूनेप के अंतर्गत एक संधि है ये, और इसको बॉन कन्वेंशन भी कहा जाता है और इसमें भारत शामिल नहीं है। इसका करेक्ट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर ए, क्योंकि इसमें भारत शामिल है। नहीं नहीं, भारत इसमें शामिल है। ये यूनेप के द्वारा ही बनाई गई थी एंड फरवरी नाइनटी फरवरी 2020 में गांधीनगर में थर्टीन्थ कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज इसकी सी एम एस की हुई थी, ठीक है। और उसकी थीम क्या थी? Migratory migratory species connect the planet and together welcome them, right. और इसका जो मैस्कट था वो था ग्रेट इंडियन बस्टर्ड, ठीक है। और ये बेसिकली प्रोग्राम जो शुरू किया गया था, ये कन्वेंशन ये कन्वेंशन शुरू किया गया था 1983 में। कब शुरू किया गया था? 1983 में, और तब से ही भारत इसका हिस्सा है। और ग्रेट इंडियन बस्टर्ड जो इसका मैस्कॉट था उसके संदर्भ में सुन लीजिए, इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि ये आई यू सी एन की रेड लिस्ट में क्रिटिकली एंडेंजर्ड स्पीशी है, राइट। तो इसका हमारा करेक्ट ऑप्शन कौन सा होगा? फिफ्टी फिफ्थ का करेक्ट ऑप्शन ए होगा। देन आगे देखते हैं पाके टाइगर रिजर्व। देखिए पाके टाइगर रिजर्व कहा गया है कि ये पूर्वी हिमालय के पर्वत पदीय क्षेत्र में है और इसे किसके समीप है ये? पाखुई टाइगर रिजर्व के। तो पाखुई टाइगर रिजर्व और पाके टाइगर रिजर्व एक ही है, एक ही टाइगर रिजर्व है जिनको इन दो नामों से बुलाया जाता है, इसलिए ये गलत है। पहला स्टेटमेंट हमारा सही है और ये लोकेटेड कहाँ पर है? अरुणाचल प्रदेश में, केवल ए, ठीक है। और रिसेंटली क्या हुआ है कि गवर्नमेंट ने डिसाइड किया है कि अरुणाचल प्रदेश को असम से कनेक्ट करने के लिए एक हाईवे बनाया जाएगा जो पाके टाइगर रिजर्व से होकर गुजरेगा, इसीलिए ये टाइगर रिजर्व हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। देन नेक्स्ट क्वेश्चन है नामेरी टाइगर रिजर्व। इसमें कहा गया है कि अरुणाचल प्रदेश में स्थित है और ये ब्रह्मपुत्र की जो सहायक नदी है जिया भरेली, ये इससे होकर गुजरती है। पहला स्टेटमेंट गलत है क्योंकि अरुणाचल प्रदेश नहीं, कहाँ पर लोकेटेड है? नामेरी लोकेटेड है असम में, राइट, असम में लोकेटेड है। और दूसरी स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। ये मैं आपको बता दूँ कि ये जो ऊपर वाला पॉइंट था Pakke tiger reserve, Pakke tiger reserve इससे मिलता है जाकर, ठीक है, पाके टाइगर रिजर्व यहाँ पर नामेरी से जाकर अटैच हो जाता है, तो ये दोनों आसपास ही हैं। ये क्वेश्चन हो गया हमारा, इसमें करेक्ट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। देन नेक्स्ट क्वेश्चन है सोमेश्वर वन्य जीव से रिलेटेड। इसमें पहले में कहा गया है कि ये भीतर, ये अभ्यारण्य सोमेश्वर मंदिर में के, इस अभ्यारण्य के भीतर ही सोमेश्वर मंदिर जो है वो पाया जाता है और सीता नदी इस अभ्यारण्य से होकर बहती है और इसमें एवरग्रीन, सेमी एवरग्रीन और ह्यूमिड डेसिडुअस फॉरेस्ट पाए जाते हैं। ये तीनों ही स्टेटमेंट्स हमारे सही हैं, इसलिए हमारा करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अब देखते हैं निके, निके किसको कहते हैं? ये शायद आपको पता हो, एक बार इसको पढ़िए और आंसर देने की कोशिश कीजिए। मैं आपको पाँच सेकंड्स का टाइम देती हूँ। देखिए अब मैं बता देती हूँ इसका आंसर क्या होगा। इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी ये दोनों ही स्टेटमेंट सही हैं। ये एक प्रजाति की किसी भी पारिस्थितिकी तंत्र में अद्वितीय कार्यात्मक भूमिका होती है और इसमें कहा गया है कि दो स्पीशीज़ का एग्जैक्ट आइडेंटिकल निके नहीं हो सकता। ये बात भी बिल्कुल सही है, इसलिए स्टेटमेंट सी बिल्कुल करेक्ट है, राइट। अब मैंग्रोव की विशेषताएं इनमें से क्या हैं? ये एक सदाबहारी भूमि पौधे हैं और इसमें सेलिनिटी स्ट्रेस जो है वो काफ़ी हाई होता है। इनके ये अडाप्ट कर लेते हैं लवणता तनाव को, अधिक होती है तो इनके अनुकूल होती है, ठीक है। और उसके बाद कहा गया है कि उन्हें कम सौर विकिरण की आवश्यकता होती है और लास्ट में कहा गया है कि इनकी जो पत्तियां हैं वो पतली होती हैं। तो इसमें जो करेक्ट स्टेटमेंट होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी केवल वन एंड टू सही है, दूसरे और तीसरा और चौथा स्टेटमेंट गलत है, क्योंकि इनकी पत्तियां जो होती हैं वो काफ़ी मोटी होती हैं, मोटी होती हैं और दूसरा ये जो सौर विकिरण है इन, इसकी इनको आवश्यकता होती है, कम की आवश्यकता नहीं होती है, ज़्यादा उच्च दर में इसकी आवश्यकता होती है, राइट। तो ऑप्शन सी इसका करेक्ट हो गया है। आगे बढ़ते हैं। इसमें कहा गया है मानव जो त्वचा है, ह्यूमन स्किन, इसमें कौन सी रेस पेनिट्रेट कर लेती हैं? तो बीटा और गामा रेस पेनिट्रेट कर लेती हैं, अल्फा रेस पेनिट्रेट नहीं कर पाती। और गामा रेस तो काफ़ी हार्मफुल भी होती है ह्यूमन बॉडी के लिए। तो ऑप्शन सी इसका करेक्ट हो जाएगा। फिर आता है फाइटो रेमिडिएशन। देखिए ऐसे क्वेश्चंस अगर आप देखेंगे तो यूपी पीसेस में काफ़ी ज़्यादा पूछे जाते हैं, और ऐसा नहीं है कि हमें सब आता हो, लेकिन ऐसे क्वेश्चंस हम वर्ड से समझ सकते हैं। फाइटो, फाइटो का मतलब प्लांट्स हो जाता है। अब देखिए कुछ ऑप्शंस पढ़ लेते हैं एक बार, फिर मैं आपको बताती हूँ। पहले में कहा गया है कि मिट्टी और पानी से विषैलेपन को हटाने के लिए इन पौधों का प्रयोग किया जाता है। दूसरे में कहा गया है क्षेत्र को प्रदूषण मुक्त, प्रदूषक मुक्त करने के लिए कवक का उपयोग है, और पर्यावरण प्रदूषण को कम करने के लिए ये सूक्ष्म जीवों का उपयोग है। तो फाइटो रेमेडिएशन की बात हो रही है, कोई रेमेडी जो प्लांट्स के थ्रू हो सके। इस तरह से हम अपने आंसर को निकाल सकते हैं, राइट। तो इसमें हमारा करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा? Option number A phyto remediation है। और दूसरा जो स्टेटमेंट है ये है माइक्रो रेमेडिएशन, और तीसरा है बायो रेमेडिएशन, ठीक है। नेक्स्ट आता है पायरोलिसिस से संबंधित। इसमें कहा गया है कि जो ऊष्मा द्वारा कार्बनिक पदार्थों के रासायनिक अपघटन की प्रक्रिया होती है वो पायरोलिसिस है। इसके अलावा कहा गया है कि इस प्रक्रिया में हवा के अभाव में कार्बनिक पदार्थ को गर्म किया जा सकता है। और तीसरी स्टेटमेंट कहा गया है कि इसमें सिन गैस का निर्माण होता है। कौन सी गैस का? सिन गैस का। ये तीनों ही स्टेटमेंट्स हमारे बिल्कुल सही है, इसलिए ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अब इसमें से कौन सा जीव समूह पृथ्वी में सबसे ज़्यादा है, सबसे बड़ा समूह है? तो आप थोड़ा सोचिए कौन सा हो सकता है। इजी सा क्वेश्चन है। कीट, इंसेक्ट्स, इंसेक्ट्स कितनी कितनी वेराइटीज़ हैं कि हम अभी तक पता नहीं लगा पाए, इतने सारे इंसेक्ट्स हैं, राइट। तो सी हो गया इसका करेक्ट ऑप्शन। फिर आता है भारतीय वन प्रबंधन संस्था, ये कहाँ पर है? ये है हमारी भोपाल में। ऑप्शन बी हमारा यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, और ये स्टैब्लिश हुई थी 1982 में, राइट। फिर आ जाता है कंप्रेस नेचुरल गैस, यानी कि जो हम सुनते हैं गाड़ियों में सी एन जी, इसमें क्या होता है? कंप्रेस नेचुरल गैस में होती है methane, right, methane. Then next question की तरफ बढ़ते हैं। ये world wild life fund for nature के संदर्भ में हमसे पूछा गया है।
इसकी फर्स्ट स्टेटमेंट है कि ये आईयूसीएन की एक सहयोगी निकाय है, यानी कि एसोसिएट बॉडी है। दूसरे स्टेटमेंट में इसमें कहा गया है कि इसका जो मेन मोटिव है, मेन मिशन ये है कि ये कंजर्व करेगा नेचर को और जो बायोडाइवर्सिटी पर प्रेशर पड़ रहा है उसको रिड्यूस करेगा। साथ ही इसकी स्थापना 1961 में हुई थी। ये तीनों ही स्टेटमेंट्स हमारे बिल्कुल करेक्ट है, यानी कि ऑप्शन नंबर डी सही हो जाता है। और World Wildlife Fund for Nature का हेडक्वार्टर पड़ता है हमारा ग्लैंड स्विट्ज़रलैंड में, ठीक है, हेडक्वार्टर्स भी इंपॉर्टेंट है। और इसका जो प्रतीक चिन्ह है वो है जायंट पांडा।
ठीक है, तो ये हो गया हमारा। अगले क्वेश्चन की तरफ देख लेते हैं, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल। देखिए कुछ क्वेश्चंस ऐसे होते हैं जो UPPSC के फेवरेट होते हैं और मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल एक फेवरेट क्वेश्चंस में ही है और ये आपका बिल्कुल भी गलत नहीं होना चाहिए। आई होप आपको इसका आंसर पता होगा, कमेंट कर दीजिए अगर आपको पता है तो। करेक्ट आंसर होगा इसका ऑप्शन नंबर सी, यानी ओजोन परत के संरक्षण से संबंधित, राइट। ये बेसिकली 16 सितंबर 1987 में इसको खोला गया था, ये शुरू की गई थी और लोगों ने इस पर, कंट्रीज़ ने इस पर हस्ताक्षर किए थे और फाइनली ये फर्स्ट जनवरी 1989 से इफेक्टिव हुई थी। 16 सितंबर को हस्ताक्षर के लिए खोला गया था, इसीलिए इस दिन को मनाया जाता है ओजोन डे के रूप में, राइट। 16 सितंबर इसीलिए ओजोन डे के रूप में मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर हम आते हैं। इसमें कहा गया है कि in which type of biotic interaction एक जो स्पीशी है उसको बेनिफिट होता है और दूसरा जो स्पीशी है वो अप्रभावित रहता है, उसको कोई इफेक्ट नहीं पड़ता है। ऐसा होता है कमेंसलिज्म। ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। म्यूचुअलिज्म की कंडीशन में दोनों ही जो स्पीशीज़ है दोनों को लाभ होता है। कंपटीशन जब होगा तो उसमें दोनों का नुकसान होगा और प्रेडेशन में एक को तो लाभ होता है लेकिन दूसरे को नुकसान होता है। तो ये इंपॉर्टेंट है, एक बार देख लीजिए, ईजी है काफ़ी। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। इसमें कहा गया है प्रॉम्प्ट करेक्टिव एक्शन से रिलेटेड स्टेटमेंट्स दिए गए हैं। इसमें क्या-क्या चेंजेस लिए लाए जा सकते हैं। Reserve bank can intervene in a bank's affairs related to director की सैलरी और डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूशन से related, branch expansion of banks या ऑडिट एंड सुपरविजन से। तो इन तीनों चीज़ों से ही रिलेटेड इंटरवीन आरबीआई कर सकता है। और ये जो प्रॉम्प्ट करेक्टिव एक्शन यानी कि पीसीए है, ये 2002 में जो आरबीआई गवर्नर थे बिमल जालान, इन्होंने प्रिपेयर किया था, राइट। तो ये भी हो गया हमारा सेवेंटी फर्स्ट क्वेश्चन में पहुंच गए हैं हम। और इस क्वेश्चन में पूछा गया है कौन से फैक्टर्स हैं जो प्रोडक्शन में इंक्लूड होते हैं, श्रम, भूमि, बौद्धिक पूंजी, उद्यमशीलता। तो कौन सा होगा, थोड़ा सा सोचिए कौन सा होगा। इसमें चारों ही होंगे, यानी ऑप्शन डी हमारा करेक्ट हो जाएगा। देन नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। इसमें कहा गया है कि भारतीय अर्थव्यवस्था की समस्याओं में कौन-कौन सी पॉइंट्स शामिल हैं। तो कैपिटल फॉर्मेशन का रेट काफ़ी लो है, पर कैपिटा इनकम काफ़ी लो है और रिसोर्स एलोकेशन की भी प्रॉब्लम है। तो कौन सा स्टेटमेंट, कौन सा ऑप्शन सही होगा? ऑप्शन नंबर डी, यानी सारे ही स्टेटमेंट्स यहाँ पर करेक्ट हो जाएंगे। देन नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो कौन सी बैंक्स को आरबीआई ने कहा है टू बिग टू फेल? कौन सी बैंक्स है वो? वो है ICICI, State Bank of India और HDFC। Bank of India उसमें नहीं आता है, इन केवल तीन बैंक्स के लिए ऐसा कहा गया है।
तो इस क्वेश्चन में हमारा जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो होगा option number D, right. Option number D हमारा इसमें करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं।
इसमें बात की गई है फिलिप्स कर्व की। फिलिप्स कर्व जो है वो बेसिकली बेरोजगारी दर, मजदूरी वृद्धि दर और मुद्रास्फीति के बीच में संबंध स्थापित करता है और कहा गया है कि इसके मुताबिक मुद्रास्फीति की जो दर है और बेरोजगारी दर, ये समानुपातिक होती है, यानी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है। मगर ये स्टेटमेंट गलत है क्योंकि ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल ना होकर इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होती है, राइट। तो इसमें कौन सा ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा? इसमें हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, केवल एक। देन नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, इसमें कहा गया है कि आरबीआई एक्ट के तहत कौन सा ऐसा सेक्शन है जिसके अंतर्गत जो सरकार है वो जनहित में आरबीआई गवर्नर के साथ परामर्श कर सकता है, तो वो है धारा सेवन यानी सेक्शन सेवन, राइट। फिर आता है कि राष्ट्रीय गणना में शामिल नहीं किया जाता है इनमें से किसको, तो नहीं शामिल किया जाता है वो है हमारी ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है, यानी कि सेवानिवृत्त जो पेंशन है उसको शामिल नहीं किया जाता है। सॉरी, सेवानिवृत्त पेंशन है जिसको शामिल किया जाता है, जिनको नहीं किया जाता है वो है option number one, option number A one and two. क्रय विक्रय जो पुरानी वस्तुओं का है और जो वृद्धावस्था पेंशन है इनको शामिल नहीं किया जाता है और सेवानिवृत्त पेंशन को शामिल किया जाता है। यहाँ पर नहीं के लिए पूछा है इसलिए हमारा ऑप्शन ए करेक्ट होगा। जो वृद्धावस्था पेंशन होती है वो बेसिकली एक तरफा भुगतान होता है, ठीक है, इसलिए उसको शामिल नहीं किया जाता। और सेवानिवृत्त जो पेंशन दी जाती है रिटायरमेंट के बाद, उसमें प्री रिटायरमेंट फैक्टर सर्विसेज भी होती है, इसलिए इसको नेशनल इनकम में इंक्लूड किया जाता है, ठीक है। फिर सेवेंटी सेवेंथ क्वेश्चन आ गया है हमारा, इसमें बात की गई है कि भुगतान संतुलन के पूंजी खाते में क्या-क्या इंक्लूडेड होता है। तो इसमें क्या इंक्लूडेड होता है? इसमें इंक्लूडेड होता है प्रत्यक्ष विदेशी निवेश यानी कि एफडीआई और एनआरआई जमाएं। आयात और निर्यात इसमें इंक्लूडेड नहीं होता है क्योंकि ये होता है करंट अकाउंट में, ठीक है, कैपिटल अकाउंट में ना होकर करंट अकाउंट में इम्पोर्ट्स और एक्सपोर्ट्स को इंक्लूड किया जाता है। आगे देख लेते हैं महाराजा बॉन्ड। महाराजा बॉन्ड यूरो रुपए के मूल्य वर्ग के हैं, राइट, ये रुपए मूल्य वर्ग के बॉन्ड्स हैं और इनको किसने लॉन्च किया है? इसको वर्ल्ड बैंक की जो एजेंसी है, जो इंटरनेशनल फाइनेंशियल कॉरपोरेशन है, उसने जारी किया है। और कहाँ जारी किया है? इंडिया में ही जारी किया है, राइट। फिर आता है कि कोयला उत्पादन में कौन सा देश फर्स्ट प्लेस पर है, फर्स्ट पोजीशन। फर्स्ट पोजीशन है चाइना की, यानी ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। फिर क्वेश्चन आता है कि कॉपर प्रोडक्शन में कौन सा स्टेट टॉप पर है? तो सबसे टॉप पर है एमपी, फिर है राजस्थान और फिर है झारखंड। तो यहाँ पर हमारा करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी मध्य प्रदेश, ये टॉप पर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ग्यारहवां जो मूल कर्तव्य था fundamental right, sorry fundamental duty, ये कब जोड़ा गया? ये जोड़ा गया था eighty six constitutional amendment act two thousand two के तहत। तो इसमें करेक्ट आंसर कौन सा हो जाएगा? Option A.
देन बात आती है संसद सत्र की। शून्यकाल जो होता है वो दिन में बारह बजे से होता है। प्रश्नकाल कार्य का पहला घंटा यानी सामान्यतः सुबह ग्यारह बजे से, और आधे घंटे की रोज़ चर्चा होती है शाम पाँच बजे। तो ये तीनों ही सही हैं, इसलिए इसका आंसर हो जाएगा correct option number D, right. Eighty third question पे आ गए हैं हम लोग, और लोकसभा का जो विघटन है डिसॉल्व कौन कर सकता है, ये तो आपको पता होना चाहिए। सोचिए थोड़ा क्या हो सकता है इसका, इसका आंसर, और इसका करेक्ट आंसर होगा हमारे राष्ट्रपति। राष्ट्रपति के पास ही वो पावर है कि वो लोकसभा को डिसॉल्व कर सके, लेकिन point to be noted is कि इनके पास ये डिस्क्रिशनरी पावर नहीं है। जब इनको आ, सरकार सजेस्ट करेगी, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर सजेस्ट करेंगे, तब ये रिजॉल्व कर सकते हैं, राइट। आगे बढ़ते हैं। लोक लेखा समिति पर क्वेश्चन दिया गया है। इसमें कहा गया है कि इसमें राज्यसभा और लोकसभा दोनों के ही मेंबर्स होते हैं और इसकी अध्यक्षता जो है वो उपराष्ट्रपति करते हैं, और इसका जो मेन काम होता है वो सरकार के वार्षिक लेखों की जांच करना होता है। तो इसमें करेक्ट स्टेटमेंट हमारे कौन कौन से हैं? पहला सही है और तीसरा सही। सेकंड स्टेटमेंट गलत है क्योंकि in from the year 1967 जो भी विपक्ष का नेता होता है उसको लोक लेखा समिति का अध्यक्ष बना दिया जाता है। और इसमें कितने मेंबर्स होते हैं? लोकसभा के टोटल मेंबर्स 22 होते हैं, जिसमें लोकसभा के 15 और बाकी सात मेंबर्स होते हैं राज्यसभा के, राइट। आगे बढ़ते हैं। इस क्वेश्चन में कहा गया है कि सर्वोच्च न्यायालय ने किस मामले में संविधान के आधारभूत ढांचे की संकल्पना की। ये क्वेश्चन भी काफ़ी बार पूछा जा चुका है और काफ़ी ईजी आपको पता होना चाहिए। इसका करेक्ट आंसर है ए, यानी केशवानंद भारती केस। देन इसमें आता है विधान परिषद। विधान परिषद के संबंध में स्टेटमेंट्स दिए गए हैं। इसमें कहा गया है कि जो इसका निर्धारण है वो संसद विधि बनाकर कर सकती है और जो भी विधान परिषद में सदस्य होते हैं टोटल नंबर वो लेजिस्लेटिव असेंबली यानी विधानसभा के वन थर्ड से ज़्यादा नहीं हो सकते। तो कौन सा स्टेटमेंट इसमें सही होगा? इसमें दोनों ही स्टेटमेंट्स करेक्ट हैं, यानी ऑप्शन सी हमारा यहाँ पर करेक्ट हो गया है। देन इसको पढ़ने से पहले आप ये देख लीजिए कि विधान परिषद कौन कौन से स्टेट्स में है इंडिया में, ठीक है, कौन कौन से स्टेट्स में है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में मैं आपको बताती हूँ फिर विधान परिषद के बारे में। किन राज्यों में द्विसदनीय विधानमंडल है? किन किन राज्यों में है? उत्तर प्रदेश, कर्नाटक, तेलंगाना और ओडिशा। ओडिशा को क्षेत्र छोड़कर इन तीनों में है, राइट। तो करेक्ट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी। अब मैं आपको बताती हूँ कि विधान परिषद कौन कौन से स्टेट्स में है, क्योंकि जहाँ पर विधान परिषद होगी वहीं पर वहाँ पर द्विसदनीय विधानमंडल होगा, अदरवाइज एक सदन का होगा। तो बेसिकली छः स्टेट्स हैं जहाँ पर द्विसदनीय है, उत्तर प्रदेश और बिहार, कर्नाटका, महाराष्ट्र, तेलंगाना और आंध्र प्रदेश। इस तरह से आप कॉम्बिनेशन में लर्न कर सकते हैं। छः स्टेट्स हैं टोटल, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। इसमें फिर से हमें विधानसभा से रिलेटेड पॉइंट्स दिए गए हैं। पहले में कहा गया है कि विधानसभा यानी लेजिस्लेटिव असेंबली में मैक्सिमम 500 सदस्य हो सकते हैं और मिनिमम 60, ठीक है, और सिक्किम विधानसभा में केवल 30 सदस्य हैं। ये तीनों ही स्टेटमेंट्स हमारी बिल्कुल सही है, यानी कि ऑप्शन नंबर डी हमारा करेक्ट हो जाता है। आर्टिकल 170 जो है उसमें कहा गया है कि मैक्सिमम 500 और मिनिमम 60 सदस्य होंगे, लेकिन आर्टिकल 371 में जो कुछ स्टेट्स दी हुई हैं उनसे रिलेटेड स्पेशल प्रोविजंस हैं जो कहते हैं कि कहीं कहीं पर जो नंबर है सीट्स का वो कम हो सकता है, और उसी में कहा गया है कि सिक्किम में 30 सीट्स होंगी, राइट। फिर भारतीय राष्ट्रपति के संदर्भ में कुछ स्टेटमेंट्स हैं। इसमें कहा गया है कि इनको, इनके ऊपर इम्पीचमेंट कब लग सकता है, जब ये संविधान का अतिक्रमण करें, ठीक है, और ये अपना त्यागपत्र उपराष्ट्रपति को दे सकते हैं, और राष्ट्रपति पर कार्यकाल के दौरान किसी भी न्यायालय में कोई भी आपराधिक कार्रवाई नहीं की जा सकती है। तो इसमें कौन सी स्टेटमेंट सही है? तीनों ही स्टेटमेंट्स हमारी बिल्कुल सही हैं, ठीक है। इस क्वेश्चन में कहा गया है कि कौन सा हाई कोर्ट है जिसका किसी और राज्य या यूनियन टेरिटरी के ऊपर ज्यूरिसडिक्शन है, क्षेत्राधिकार है उसका अपने राज्य के अलावा किसी दूसरी यूनियन टेरिटरी या स्टेट में। कलकत्ता, त्रिपुरा, गुवाहाटी, इनमें से करेक्ट ऑप्शन होगा कलकत्ता में है और गुवाहाटी में है। त्रिपुरा नहीं होगा, इसलिए करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, राइट। इसके अलावा हम देखें तो बॉम्बे हाई कोर्ट हो गया, Punjab and Haryana high court हो गया, आंध्र प्रदेश का हाई कोर्ट हो गया, मद्रास हाई कोर्ट हो गया, केरल हाई कोर्ट हो गया, ठीक है। तो ये ऐसे हाई कोर्ट हैं जिनका ज्यूरिसडिक्शन क्षेत्राधिकार काफ़ी ज़्यादा विस्तृत है, अपने राज्य के अलावा भी इन्होंने दूसरे राज्य या यूनियन टेरिटरीज पर इनका क्षेत्राधिकार है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। देखिए इस क्वेश्चन में हमको जो स्टेट्स हैं उनके, उनमें कितनी राज्यसभा सीट्स हैं इससे मैच करना है। तो कौन से ऑप्शन इसमें सही हैं जो स्टेट्स दी हुई हैं? देखिए उत्तर प्रदेश में 31 है, बिहार में 16 है और सिक्किम में केवल एक है राज्यसभा सीट। लेकिन महाराष्ट्र का यहाँ पर गलत दिया हुआ है, 20 ना होकर कितनी है, 19 सीट्स हैं। इसलिए हमारा करेक्ट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी, यानी 1, 3 एंड 4। ऐसे क्वेश्चंस भी पूछे जाते हैं एग्जाम में, इसलिए आपको थोड़ा ये सब रटना पड़ेगा। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। इसमें पूछा गया है सरकारिया आयोग, ठीक है, यहाँ पर सरकारी लिख गया और यहाँ पर गवर्नमेंट कमीशन, ये गलत है। सरकारिया आयोग का संबंध किससे है, इसने किस विषय पर रिकमेंडेशंस दिए थे? तो ये दिए थे केंद्र और राज्यों के संबंधों पर, ठीक है। ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि इसे भी कई बार एग्जाम्स में पूछा गया है, तो इसको यहाँ पर सरकारिया कर लीजिएगा। देन नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जो दिल्ली में विधानमंडल की व्यवस्था है वो कौन से संविधान संशोधन से की गई थी? तो कौन से से की गई थी, सोचिए जल्दी से कौन सा आंसर इसका करेक्ट होगा। ये की गई थी sixty ninth constitutional amendment act और ईयर कौन सा था, 1990।
वन। ठीक है, फिर अगला क्वेश्चन है उपराष्ट्रपति से संबंधित। इसमें हमें गलत बताना है, गलत कथन कौन सा है। देखिए स्टेटमेंट्स पढ़ लेते हैं। पहले में कहा गया है कि जो इनका निर्वाचन होता है उसमें संसद के दोनों सदनों के सदस्य, सभी सदस्य भाग लेते हैं। ठीक है, नॉमिनेटेड एंड इलेक्टेड बोथ। दूसरी स्टेटमेंट में कहा गया है कि राज्यसभा के जो सभापति होते हैं, राज्यसभा उपराष्ट्रपति राज्यसभा के सभापति के तौर पर अपने ड्यूटीज़ को करता है। उसके बाद कहा गया है कि संविधान में उपराष्ट्रपति के लिए जो भी परिलब्धियों की व्यवस्था कोई भी नहीं की गई है, क्योंकि उसको किससे मिलती है, एज अ राज्यसभा चेयरमैन मिलती है उसको सारे बेनिफिट्स। ठीक है, वाइस प्रेसिडेंट के तौर पर नहीं मिलती हैं। उसके बाद चौथी स्टेटमेंट है कि जो संयुक्त बैठक होती है, जॉइंट सेटिंग होती है, उसकी अध्यक्षता उपराष्ट्रपति करता है। तो ये स्टेटमेंट हमारा गलत हो जाएगा, क्योंकि कौन करता है, जो लोकसभा स्पीकर होता है वो करता है इसकी बैठक में अध्यक्षता जॉइंट सेटिंग में, राइट। फिर इसमें क्या पूछा गया है कि महाअधिवक्ता का प्रावधान किसमें है। महाअधिवक्ता यानी advocate general of India, attorney general नहीं पूछ रहा है, इसलिए क्वेश्चंस को थोड़ा ध्यान से देखिएगा। इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, यानी 165 आर्टिकल में ऐसा प्रावधान किया गया है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जो राज्यपाल है उनकी क्षमादान शक्तियों से संदर्भ में है ये क्वेश्चन। इसमें कहा गया है कि वो मृत्युदंड में क्षमादान नहीं दे सकते। बिल्कुल सही बात है, मृत्युदंड में क्षमादान कौन दे सकता है, केवल और केवल हमारे प्रेसिडेंट। ठीक है, दूसरा पॉइंट है कि ये अपनी शक्ति का प्रयोग केवल उन्हीं मामलों में कर सकते हैं जिन पर राज्य की कार्यपालिका शक्ति का विस्तार हो। ठीक है, जो राज्य की शक्ति के अंदर आएंगे जो मामले, उन्हीं पर ये अपनी क्षमादान शक्ति का प्रयोग कर सकते हैं, अदरवाइज ये नहीं कर सकते हैं। तो ये दोनों ही स्टेटमेंट्स हमारे यहाँ पर सही हो जाएंगे और करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, राइट। आगे बढ़ते हैं। पहले स्टेटमेंट में कहा गया है कि लोकसभा में मैक्सिमम 552 सदस्य हो सकते हैं। फिर कहा गया है कि इसमें दो सदस्य जो हैं वो एंग्लो इंडियंस होते हैं, ठीक है। और तीसरे में कहा गया है कि लोकसभा में संघ राज्य क्षेत्रों की यानी यूनियन टेरिटरीज की अधिकतम 20 सीटों का प्रावधान है। तो इसमें से हमें कौन बताना है कि कौन सा स्टेटमेंट सही है। तो इसमें जो हमारा स्टेटमेंट सही है वो है ऑप्शन नंबर सी। देखिए क्यों सही है सुन लीजिए आप। रिसेंटली हंड्रेड एंड फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के द्वारा जो 2019 में हुआ है, इसमें क्या किया गया है कि जो एंग्लो इंडियंस की दो सीट्स रिजर्व की गई थी इनको समाप्त कर दिया गया है। ठीक है, इनको समाप्त कर दिया गया है। अब कोई भी नॉमिनेशन इनके लिए नहीं होगा, क्योंकि नॉमिनेशन कब किया जाता है जब उनका प्रतिनिधित्व कम हो। लेकिन अब ऐसा देखा गया है कि वो अब एंग्लो इंडियंस जो हैं उनको प्रॉपर प्रतिनिधित्व मिल गया है, इसलिए उनके लिए ये रिजर्वेशन, ये नॉमिनेशन जो था वो समाप्त कर दिया गया है। तो ये वाली स्टेटमेंट हमारी सेकंड वाली गलत हो जाएगी क्योंकि अब ऐसा नहीं होगा। और जो फर्स्ट स्टेटमेंट है, अब 552 सदस्य ना होकर 550 ही होंगे क्योंकि दो हटा दिए गए हैं, जिसमें से 530 जो सदस्य होंगे वो स्टेट से लिए जाएंगे और 20 जो है वो यूनियन टेरिटरीज से। और फिलहाल 543 सीट्स हैं लोकसभा में, और जिसमें से 530 स्टेट से हैं और 13 किससे हैं, यूटी से।
राइट। तो आई होप ये आपको क्लियर हो गया होगा, इसमें कोई कंफ्यूजन नहीं होगा। आगे देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। इसमें कहा गया है कि जो लोकसभा का उपाध्यक्ष होगा उसका चुनाव उसी तारीख पर किया जाएगा जिस तारीख को लोकसभा का स्पीकर निर्धारित करेगा, और जो ये डेप्यूटी स्पीकर है, डेप्यूटी स्पीकर सबॉर्डिनेट होगा स्पीकर के। तो इसमें से कौन सा स्टेटमेंट सही है? इसमें हमारा जो पहला स्टेटमेंट है वो सही है, लेकिन दूसरा स्टेटमेंट गलत है, क्योंकि ये लोकसभा के प्रति रिस्पॉन्सिबल होते हैं, ना कि स्पीकर के प्रति। ठीक है, डेप्यूटी स्पीकर का मतलब ये नहीं है कि वो स्पीकर के प्रति रिस्पॉन्सिबल हो जाएंगे, वो रिस्पॉन्सिबल किसके प्रति होंगे? लोकसभा, राइट। तो कौन सा ऑप्शन हमारा इसमें करेक्ट होगा? इसमें करेक्ट होगा option number A, option A हमारा इसमें करेक्ट हो जाएगा। फिर आगे बढ़ते हैं। इस क्वेश्चन में पूछा गया है पहले कृषि मंत्री कौन थे, स्वतंत्र भारत के पहले कृषि मंत्री, तो वो थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। देखिए स्वतंत्रता तो हमारी 1947 में मिल गई थी, उसके बाद कॉन्स्टिट्यूशन लेकिन बनता रहा था, तो जो इंटरिम गवर्नमेंट थी उसमें ये राजेंद्र प्रसाद हमारे कौन थे, पहले कृषि मंत्री। स्वतंत्र भारत का पूछा गया इसलिए ये नोट करिएगा। फिर न, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, ये डीपीएसपी से रिलेटेड है। पहले में कहा गया है कि ये न्यायालय द्वारा अप्रवर्तनीय है, मतलब न्यायालय में जाकर इनको एनफोर्स नहीं किया जा सकता और इनकी प्रकृति नकारात्मक है। न्यायालय में जाकर इनको एनफोर्स नहीं किया जा सकता, ये बिल्कुल सही बात है, लेकिन ये सकारात्मक प्र-, प्रवृत्ति के हैं, ना कि नकारात्मक। तो इसमें हमारा जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, केवल प्रथम कथन सही है। अब हम आ गए अपने हंड्रेड एंड फर्स्ट क्वेश्चन पे। इसमें हमें बताना है कि कौन सा बेसिक यूनिट है। बेसिक यूनिट कौन सा होगा इसमें? इसमें करेक्ट ऑप्शन है हमारा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि टू एंड थ्री जो है वो बेसिक यूनिट्स हैं। टू एंड थ्री कौन कौन से हैं? केल्विन और मोल, ये बेसिक यूनिट्स हैं, बाकी ये रेडियन और स्टेरेडियन बेसिक यूनिट्स नहीं है। तो ये थोड़ा साइंस का क्वेश्चन है, शायद आपको पता भी हो, इजी भी लग रहा हो, अगर आपको नहीं पता है तो थोड़ा देख लीजिएगा। फिर हम आते हैं फिर से एक और साइंस के क्वेश्चन पर। इसमें कहा गया है जो इलेक्ट्रिक सेल होता है इसमें कन्वर्जन किसका होता है? इसमें कन्वर्जन होता है केमिकल एनर्जी का इलेक्ट्रिकल एनर्जी में। फिर कहा गया है इंजन में क्या होता है, इलेक्ट्रिकल एनर्जी जो है वो मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट होती है और सितार में मैकेनिकल टू साउंड होता है। तो इसमें करेक्ट ऑप्शन होगा हमारा option number C, right. Option C सही होगा क्योंकि जो इंजन है इसमें होता है हीट टू मैकेनिकल एनर्जी का ट्रांसफर, ना कि इलेक्ट्रिक। यहाँ पर क्या हो जाएगा, heat energy to mechanical energy. Then next question है हमारा ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन से रिलेटेड। इसमें कहा गया है कि इसकी जो वैल्यू है वो डिपेंड करती है मास के ऊपर और इसकी वैल्यू जो है वो डिक्रीज होती है डेप्थ के साथ। तो कौन सा स्टेटमेंट सही है? इसमें ऑप्शन नंबर बी सही है, केवल दूसरा स्टेटमेंट सही है लेकिन पहला गलत है क्योंकि मास पर ये डिपेंड नहीं करता है।
राइट। अगले क्वेश्चन की तरफ आ गए हैं हम लोग। अब इसमें पूछा गया है सरफेस टेंशन, कौन सी एक चीज़ें यहाँ पर सरफेस टेंशन से रिलेटेड है। पहले में कहा गया है कि जो गर्म सूप हम पीते हैं वो ज़्यादा अच्छा लगता है इन कंपैरिजन टू ठंडे सूप के। ये क्यों होता है? Because of the surface tension. दूसरे में कहा गया है कि जो कपड़ों की सफाई होती है डिटर्जेंट से, उसमें भी सरफेस सरफेस टेंशन का रोल होता है। उसके बाद तीसरे में कहा गया है जो थिन नीडल होती है और वो पानी में तैरती रहती है, इसमें भी सरफेस टेंशन का रोल होता है। तो ये तीनों ही सही हैं, यानी कि हमारा करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, राइट। फिर हम आ गए नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अब इसमें कौन सा सुमेलित नहीं है ये पूछा गया है। तो इसमें से आप देखिए, आपको पता है इसका आंसर क्या होगा। इजी क्वेश्चन है, थोड़ा सा लेकिन कंफ्यूजन ज़रूर है। इसमें हमारा करेक्ट आंसर होगा ओडोमीटर। ये सुमेलित नहीं है क्योंकि ये बेसिकली क्या मेजर करता है, ये मेजर करता है distance travelled by the wheels of vehicles, ठीक है। जो डिस्टेंस व्हीकल की व्हील्स के द्वारा ट्रैवल किया जाता है उसको मेजर करता है ओडोमीटर। और बाकी ये तीनों सही हैं। पायरोमीटर हाई टेम्परेचर को मेजर करता है और पोटोमीटर क्या करता है, it is measure it is use to measure instrument of transpiration rate in plants, right. और मैनोमीटर क्या है, मैनोमीटर बेसिकली गैस प्रेशर को मेजर करता है, गैस के दाब को मापने वाला यंत्र है। तो ये लर्न कर लीजिएगा अगर आपको इनके बारे में नहीं पता है। अब हम आ जाते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। इसमें देखिए हमें देखना है कौन सा एलिमेंट और अपने ओर से मैच करता है, ठीक है। तो डी ऑप्शन इसमें सही होगा, ये तीनों ही एकदम करेक्टली मैच्ड हैं, कैल्शियम, फॉस्फोराइट, मैग्नीशियम, डोलोमाइट और सोडियम बोरेक्स, ये करेक्टली मैच्ड है, ठीक। फिर आ जाता है कि जो हमारी मांसपेशियां हैं इसमें कौन सा एसिड एकत्र हो जाता है जिसकी वजह से हम थकावट फील करने लगते हैं। इसका आंसर होगा लैक्टिक एसिड, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है, lactic acid. Then tetraethyl lead, जो टेट्राइथाइल लेड है इसको पेट्रोल में क्यों मिलाया जाता है, इसका क्या मेन रीज़न है? ये इसलिए मिलाया जाता है ताकि to increase its anti knocking rate. Option number C correct हो जाएगा। फिर आता है नेक्स्ट क्वेश्चन, इसमें हमें मैच कौन सा सुमेलित नहीं है ये देखना है, इनमें से कौन सा इनकरेक्ट है। इसमें जो इनकरेक्ट है वो है हमारा डी, क्योंकि एसीटोन का प्रयोग हम फायर एक्सटिंग्विशर में नहीं करते हैं, हम करते हैं नेल पॉलिश रिमूवर के रूप में, राइट। जो पहला है रैट पॉइजन, वो जिंक फॉस्फाइड होता है, बिल्कुल सही है। आर्टिफिशियल रेन, सिल्वर आयोडाइड और पेन किलर मॉर्फिन, ठीक है। और एसीटोन किसमें यूज होता है, नेल पॉलिश रिमूवर में। देन न्यूट्रॉन, न्यूट्रॉन की खोज किसने की? देखिए ये क्वेश्चन हमने ज़रूर पढ़े होंगे स्कूल में, सिक्स सेवन्थ क्लास की क्वेश्चन है, लेकिन जब ये क्वेश्चन एग्जाम में आ जाते हैं तो हमें आंसर नहीं पता होता है, क्योंकि कई बार ईजी चीज़ों को हम इग्नोर करते हुए चलते हैं और वही ईजी चीज़ें एग्जाम में गलत हो जाती हैं, राइट। तो इसका हमारा करेक्ट आंसर है जेम्स चैडविक, इन्होंने डिस्कवर किया था न्यूट्रॉन्स को, ठीक है। फिर अगला क्वेश्चन आ जाता है कि कौन सी बीमारी वायरस की है, तो इसमें से कौन सी वायरस की बीमारियां हैं? ऑप्शन हमारा करेक्ट होगा ए, यानी फर्स्ट एंड सेकेंड, मीजल्स और टोबैको मोज़ैक वायरस, ये दोनों वायरस से होती हैं, ठीक है।
और डिप्थीरिया जो होता है ये बेसिकली एक बैक्टीरियल डिजीज़ है, राइट। आगे देखते हैं, इसमें कहा गया है कि यकृत यानी लीवर के संदर्भ में स्टेटमेंट्स दिए हुए हैं। पहले में कहा गया है कि सबसे बड़ी ग्रंथि है ह्यूमन बॉडी की, दूसरे में कहा गया है कि ये कन्वर्ट करता है अमोनिया को यूरिया में, और तीसरे में कहा गया है कि ये कुछ अमाउंट का कार्बोहाइड्रेट को फैट में कन्वर्ट करता है, कुछ भाग, ठीक है। तो इसमें हमारा करेक्ट ऑप्शन कौन सा होगा? इसमें भी हमारे तीनों ही स्टेटमेंट सही हैं, यानी ऑप्शन नंबर डी हमारा करेक्ट हो जाएगा, राइट। फिर हम देखते हैं अगला क्वेश्चन, ये किडनी से रिलेटेड है। इसमें कहा गया है कि ये पीएच वैल्यू को कंट्रोल करता है और ये ऑस्मो रेगुलेशन को मेंटेन करता है, जिससे बॉडी में वाटर बैलेंस बना रहे। तो ये आपको ऑस्मो रेगुलेशन वाली बात तो पता होगी, किडनी का यही काम होता है और पीएच को भी ये नियंत्रित करता है, इसलिए इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। फिर अगला क्वेश्चन है कि जो एंडोक्राइन ग्लैंड्स है उससे संबंधित, ये बेसिकली इनमें डक्ट नहीं होता है, ये नलिका विहीन होते हैं और इसमें क्या होता है कि ये डायरेक्टली सिक्रीट करते हैं ब्लड में, और सलाइवरी ग्लैंड जो होता है लार ग्रंथि इसका उदाहरण है। तो इसमें जो हमारा ऑप्शन सही है वो है ऑप्शन नंबर ए, यानी फर्स्ट एंड सेकंड सही है, लेकिन सलाइवरी ग्लैंड एंडोक्राइन का पार्ट नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है पैनक्रियाटिक हार्मोन्स। ये क्वेश्चन आपको पता होना चाहिए, ऐसे क्वेश्चन ही साइंस में पूछे जाते हैं और हम सोचते हैं कि हम कर लेंगे, लेकिन कई बार जब हम क्वेश्चंस करने बैठते हैं तो वो नहीं हो पाते हैं। इसलिए बताइए आपको इसका आंसर पता है कि नहीं, जल्दी से कमेंट सेक्शन में लिखिए। इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, यानी वन टू थ्री तीनों ही पैनक्रियाटिक हार्मोन्स है, इंसुलिन, ग्लूकोगन और सोमैटोस्टिन, ठीक है। देन इसमें अब हमें क्या करना है, देखना है कौन सा करेक्टली मैच्ड नहीं है। देखिए इस क्वेश्चन में ऑप्शंस देख लेते हैं, फिर पता चलेगा इसमें से कौन सा करेक्टली मैच्ड नहीं है। देखिए यूग्लीना जो होता है ये वो कलेक्टिव लिंक होता है, सॉरी कनेक्टिव लिंक होता है प्लांट्स और एनिमल्स के बीच में, और प्रोटोथीरिया ये होता है रेप्टाइल्स और मैमल्स के बीच में, और आर्कियोप्टेरिक्स ये क्या रेप्टाइल्स और एम्फीबियंस के बीच में होता है? जी नहीं, यही ऑप्शन हमारा गलत है, क्योंकि ये बेसिकली होता है रेप्टाइल्स और बर्ड्स के बीच में, ठीक है। ये अब एक एक्सटिंक्ट बर्ड हो चुकी है और ये कनेक्टिव टिश्यू हो, कनेक्टिव लिंक होता है रेप्टाइल्स और बर्ड्स के बीच में, और ये पेरीपेटस जो है ये होता है एनालिड्स और एंथ्रोपॉड्स के बीच में। तो इनकरेक्ट पूछा गया है, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। फिर एलन का नियम क्या है? देखिए एलन का नियम क्या होता है कि जो, जो कोल्ड रीजन में रहते हैं लिविंग बींग्स, ठीक है, उनके जो लिम्स होते हैं वो छोटे हो जाते हैं। अत्यधिक ठंडे प्रदेश में रहने वाले जो जंतु हैं उनके खुले अंग जो होते हैं वो छोटे हो जाते हैं, इसी को कहते हैं एलन्स रूल, यानी ऑप्शन ए हमारा करेक्ट हो गया। हंड्रेड एंड एटीन्थ क्वेश्चन पे पहुंच गए हैं हम, और इसमें बताना है कौन सा डिजीज़ बैक्टीरिया के थ्रू होता है, तो वो होता है टाइफॉइड। मलेरिया बेसिकली प्रोटोजोआ से होता है, और पोलियो और डेंगू ये दोनों ही वायरल डिजीजेज हैं, ठीक। नेक्स्ट में आते हैं कि एनिमल सेल में क्या नहीं पाया जाता है। देखिए सेल वॉल एनिमल सेल में नहीं पाई जाती है, प्लांट सेल में पाई जाती है, और दूसरी चीज़ जो नहीं पाई जाती है वो है प्लास्टिड्स, इसलिए करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी टू एंड फोर।
सेल वॉल और प्लास्टिड्स एनिमल सेल में नहीं होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ गए हैं अब हम लोग। देखिए एस्ट्रोजन जो है वो एक फीमेल हार्मोन होता है, ये पता होना चाहिए आपको। और दूसरा पॉइंट है कि टेस्टोस्टेरोन और एस्ट्रोजन इन दोनों का ही उत्पादन पिट्यूटरी ग्लैंड से होता है। पिट्यूटरी ग्लैंड में जो स्रावित होते हैं तो ये हार्मोन को नियंत्रित करते हैं। इसमें कहा गया है कि इन दोनों का ही उत्पादन पिट्यूटरी ग्लैंड से स्रावित हार्मोन के नियंत्रण में होता है। तो कौन सा स्टेटमेंट यहाँ पर सही होगा? ये दोनों ही स्टेटमेंट सही है, यानी ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है ऑपरेशन क्लीन आर्ट, इसका संबंध किससे है? किससे इसका संबंध? सोचिए इसमें कौन सा करेक्ट ऑप्शन होगा। इसका करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन नंबर बी, क्योंकि ये जो है ये illegal trade of mongoose hair को स्टॉप करने के लिए शुरू किया गया ऑपरेशन है। बेसिकली ये जो मोंगूज हेयर होते हैं, नेवले के जो बाल होते हैं, इनका प्रयोग किया जाता है पेंटिंग जो ब्रशेज होते हैं उसमें वो होता है इसका हेयर उसमें यूज़ होता है। और ये इलीगल इसकी काफ़ी ज़्यादा ट्रेडिंग हो रही है, जिसकी वजह से इसको रोकने के लिए ये ऑपरेशन 2019 में स्टार्ट किया गया है, दिसंबर 2019 में, जहाँ तक मुझे याद आ रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं अब हम लोग। सड़क सुरक्षा पर तीसरा जो वैश्विक मंत्री स्तरीय सम्मेलन है उसका आयोजन कहाँ पर हुआ? ये इसका आयोजन हुआ है हमारा 122 का आंसर होगा बी, यानी स्टॉकहोम में इसका आयोजन हुआ है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Syed Mushtaq T twenty tournament trophy ये किसने जीती है? ये कर्नाटका ने जीती है और तमिलनाडु को हराकर जीती है। लगातार दूसरी बार इसको कर्नाटका ने जीता है तमिलनाडु को हराकर। अगला क्वेश्चन है जो एग्रीकल्चर एक्सपोर्ट पॉलिसी 2018 है, इसके तहत आंध्र प्रदेश के किन जिलों को भारत सरकार ने केले क्लस्टर के तौर पर अधिसूचित किया है? तो कौन सा एरिया है ये? ये हमारा एरिया होगा अनंतपुर और कडप्पा से। अनंतपुर और कडप्पा, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर सही हो जाएगा। बेसिकली जो निर्यातक कंपनी है वो केला उत्पादन की गुणवत्ता को बढ़ाने के लिए आंध्र प्रदेश के केला उत्पादकों को विशेषज्ञता और आधुनिक तकनीक प्रदान करेंगी। ठीक है, तो ये हो गया। अगले क्वेश्चन में आते हैं, ई गवर्नेंस का जो ट्वेंटी थर्ड राष्ट्रीय सम्मेलन हुआ था ये कहाँ आयोजित हुआ था? ये आयोजित हुआ था बॉम्बे में, मुंबई में, और इसकी थीम थी इंडिया 2020 डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन। ठीक है, India 2020 digital transformation. Then next question है वैश्विक जलवायु जोखिम सूचकांक, इससे रिलेटेड पॉइंट्स दिए गए हैं। इसको कहा गया है कि इसको जारी करता है यूनाइटेड नेशंस एनवायरनमेंट प्रोग्राम और इसमें भारत का पांचवा स्थान है। तो कौन सा स्टेटमेंट सही होगा इसमें? इसमें केवल दूसरा स्टेटमेंट सही है, यानी कि ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा। पहला गलत है क्योंकि इसको यूनेप जारी नहीं करता है, इसको जारी करता है जर्मन वॉच। ठीक है, तो क्वेश्चंस का लेवल काफ़ी अच्छा है, ऐसे ही क्वेश्चंस एग्जाम में आते हैं। अगर आपको ये अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ इसको चैनल को ज़रूर लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ इसको शेयर भी कीजिएगा, राइट। तो ये हो गया हमारा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं।
देखिए, गृह मंत्रालय ने अभी जारी सर्वश्रेष्ठ पुलिस थानों की सूची दी है, उसमें से फर्स्ट नंबर पर कौन सा पुलिस थाना है जहाँ पर सबसे अच्छी तरीके से काम होता है, वो है अबरडीन। अबरडीन कहाँ पर है? अंडमान एंड निकोबार का पुलिस स्टेशन है। और सेकेंड नंबर पे है गुजरात का है बालासिनोर, और थर्ड नंबर पर आता है एजे के बुरहानपुर, जो यहाँ पर नहीं दिया हुआ है, ये मध्य प्रदेश में है, राइट। तो ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है, ऐसे General Knowledge के क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं जो करंट में चल रहे हों। उसके बाद आता है नाइन्टी सेकेंड अकेडमी अवार्ड्स, ये किसको दिए गए हैं, कौन सा इसमें सुमेलित नहीं है, इनकरेक्ट है। तो जो सुमेलित नहीं है वो है सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री, ये ओलिविया कोलमैन ना होकर इनका नाम है रेनी जेलवेगर, इनको अपनी मूवी जूडी के लिए मिला है। बाकी जो सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का ये जॉकिन फीनिक्स को मिला है, बिल्कुल सही, जोकर मूवी आई थी इनकी, अगर आपने नहीं देखी है तो देख सकते हैं, काफ़ी इंटरेस्टिंग है। सेकंड बेस्ट डायरेक्टर है बॉन्ग जॉन जून हो को, ये भी बिल्कुल सही है, ये इनको मिला है मूवी पैरासाइट के लिए, और पैरासाइट मूवी ही बेस्ट ऑस्कर जीती है, ठीक है। और बेस्ट एनिमेटेड फिल्म यहाँ पर टॉय स्टोरी 4, ये भी बिल्कुल सही है, राइट। अगले क्वेश्चन में आ जाते हैं। देखिए अभी हाल ही में क्या हुआ है कि अर्जेंटीना की जो एकांकुआ, एकांकागुआ जो पर्वत है वहाँ पर सबसे युवा पर्वतारोही पहुँचा है। वो युवा पर्वतारोही कहाँ का है? इंडिया का ही है, और मात्र 12 साल की उम्र है उसकी, उसका नाम है काम्या कार्तिकेयन, ठीक है। फिर आ जाते हैं वन थर्टी क्वेश्चन पर। इस क्वेश्चन में कहा गया है कि मानव विकास सूचकांक यानी ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स से रिलेटेड स्टेटमेंट्स दी गई हैं। पहले कहा गया है कि इंडिया ने अपनी रैंक इंप्रूव की है पिछले साल के कंपैरिजन में, ये सबसे पहले 1990 में रिलीज़ किया गया था, और भूटान और म्यांमार की रैंक जो है वो इंडिया से जेंडर इनइक्वालिटी इंडेक्स में बेटर है। तो इसमें से कौन सा हमारा करेक्ट ऑप्शन होगा? ये तीनों ही स्टेटमेंट सही है, यानी ऑप्शन नंबर डी हमारा करेक्ट हो जाएगा। देन नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम आते हैं मिस यूनिवर्स 2019, ये जीता है, किसने जीता है? सुना होगा आपने जहाँ तक, ये जीता है जोजीबिनी टुंजी ने। ये कहाँ की है? ये है साउथ अफ्रीका की, राइट। और वर्तिका सिंह इंडियन थी जो टॉप 10 में पहुंची थी। इससे पहले मिस यूनिवर्स कौन जीत चुका है? सुष्मिता सेन जीत चुकी हैं और लारा दत्ता जीत चुकी हैं। Then U N F C C का जो सी ओ पी हुआ था यानी कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज़ का 25वां जो सत्र हुआ था उसका आयोजन कहाँ किया गया? उसका आयोजन किया गया मैड्रिड स्पेन में। देन आता है ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स 2020, इसको रिलीज करता है वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम। इसमें इंडिया की 112 रैंक है और नॉर्वे फर्स्ट कंट्री है जिसमें लीस्ट जेंडर डिस्क्रिमिनेशन होता है। तो इसमें हमारा करेक्ट ऑप्शन हमें चूज करना है, कौन सा होगा करेक्ट ऑप्शन? करेक्ट ऑप्शन है ए, यानी फर्स्ट और सेकंड स्टेटमेंट्स गलत है, सॉरी सही है, और थर्ड स्टेटमेंट गलत है। क्यों गलत है? क्योंकि ये नॉर्वे नहीं, फर्स्ट प्लेस पर है आइसलैंड, राइट। फर्स्ट हमें इसीलिए फर्स्ट और लास्ट पोजीशंस याद होनी चाहिए किसी भी इंडेक्स की, क्योंकि इससे क्वेश्चंस आ जाते हैं कई बार। तो नॉर्वे नहीं है, कौन सा है? आइसलैंड।
Then one thirty fourth question पे पहुँच गए हैं हम लोग। इस क्वेश्चन में कहा गया है क्लाइमेट चेंज परफॉर्मेंस इंडेक्स से रिलेटेड पॉइंट्स दिए गए हैं। इसमें कहा गया है कि इंडिया ने अपनी रैंकिंग इम्प्रूव की है और जो फर्स्ट थ्री पोजीशंस हैं उसमें कोई भी देश नहीं है और कहा गया है स्वीडन जो है उसको चौथी पोजीशन दी गई है। कौन सी स्टे-, इसमें स्टेटमेंट सही होगी? ये तीनों ही स्टेटमेंट सही है, यानी ऑप्शन नंबर डी हमारा करेक्ट हो जाएगा, ऑल ऑफ द अबव। देखिए कोई भी जो देश है इतना अच्छा प्रदर्शन नहीं कर पाया है सभी श्रेणियों में कि उसको टॉप थ्री पोजीशंस दी जाएं, इसलिए सबसे स्टार्टिंग की तीन पोजीशंस को वेकेंट रखा गया है और फोर्थ पोजीशन दी गई है स्वीडन को। और जो लास्ट पोजीशन है वो है यूएस की, ये भी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है। इंडिया यहाँ पर नाइन्थ पोजीशन पे है, राइट। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। इसमें कहा गया है नेशनल ब्रॉडबैंड मिशन के संदर्भ में कुछ पॉइंट्स दिए गए हैं। ये नेशनल डिजिटल कम्युनिकेशंस पॉलिसी 2018 का पार्ट है और इसमें कहा गया है कि इस 2024 तक पूरे देश भर में ब्रॉडबैंड की सेवा प्रदान कर दी जाएगी। तो इसमें हमारा करेक्ट ऑप्शन होगा केवल option number A. Second statement इसलिए गलत है क्योंकि 2024 ना होकर 2022 तक इसका ऐसा लक्ष्य रखा गया है। ठीक, अगले क्वेश्चन में आ गए हैं यारा वायरस। देखिए अभी रिसेंटली न्यूज़ में था यारा वायरस, तो कौन सी कंट्री से रिलेटेड है? चाइना से बिल्कुल भी रिलेटेड नहीं है, ये मत सोचिएगा। इसका करेक्ट ऑप्शन होगा ब्राज़ील, क्योंकि ये ब्राज़ील से रिलेटेड है। बेसिकली फरवरी 2020 में ब्राज़ील की एक झील में रिसर्चर्स ने वायरस की खोज की थी और इस वायरस का क्या नाम रखा था? यारा। ये किसको अफेक्ट करता है? ये अमीबा को संक्रमित करता है, ठीक है। ह्यूमन से इसका कोई रिलेशन नहीं है लकीली। और इसका नाम कैसे पड़ा है? जो ब्राज़ील की पौराणिक कथाएं हैं उनमें पानी की रानी को यारा कहा जाता है, ठीक है, तो इसीलिए इसका नाम यारा वायरस पड़ा है। क्यों नाम कैसे पड़ा है ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है और एग्जाम में पूछ लिया जाता है। तो आइए अब हम आगे क्वेश्चन पे देखते हैं। देखिए इस क्वेश्चन में चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ से रिलेटेड स्टेटमेंट दिए हुए हैं। इसमें कहा गया है कि ये हेड होंगे डिपार्टमेंट ऑफ मिलिट्री अफेयर्स के और ये सर्व करेंगे as an secretary in the ministry of defence. और बिपिन रावत जो हैं वो हमारे देश के पहले सीडीएस बने हैं। तो इसमें से कौन सी स्टेटमेंट हमारी सही है? चार, तीनों ही स्टेटमेंट सही है, इसलिए ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी उपरोक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जो वन स्थिति रिपोर्ट 2019 आई है उससे रिलेटेड पॉइंट्स दिए हुए हैं। सर्वाधिक वनावरण कहा गया अरुणाचल प्रदेश में, उत्तर पूर्वी जो क्षेत्र है उसमें कुल वनावरण क्षेत्र में बढ़ोतरी हुई है और कुल वनावरण जो है वो 21.67% है। तो इसमें से कौन सा हमारा स्टेटमेंट सही होगा? इसमें सही होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी केवल थर्ड स्टेटमेंट सही है, पहला और दूसरा गलत है। सबसे ज़्यादा वनावरण अगर हम देखें तो है मिजोरम में। मिजोरम में अराउंड ये 85.41% है, ठीक है।
उसके बाद सेकंड नंबर पर आता है अरुणाचल प्रदेश, और अरुणाचल प्रदेश में लगभग ये 79.63% है। फिर आता है मेघालय जिसमें 76% के लगभग है, 76.33। और उत्तर पूर्वी जो क्षेत्र है नॉर्थ ईस्टर्न इंडिया, वहाँ पर कमी आई है, वहाँ पर लगभग 0.45% की कमी देखी गई है, except in two states, Assam और त्रिपुरा को छोड़कर पूरे क्षेत्र में कमी देखी गई है। और अगर हम वन क्षेत्रफल के हिसाब से देख लें तो टॉप पर आता है एमपी, उसके बाद आता है अरुणाचल प्रदेश और तीसरे पर आता है छत्तीसगढ़। ये वन क्षेत्रफल के हिसाब से एरिया वाइज, ठीक है। और अगर हम कवर देख लें, फॉरेस्ट कवर, तो फॉरेस्ट कवर तो हमारा 21.67 सही है, लेकिन ट्री कवर हमारा 2.89% है और forest cover plus tree cover जो देखें वो है 24.56%, राइट, twenty one point, sorry, twenty four point five six percent, ठीक। तो इसमें हमारा कौन सा ऑप्शन सही हो गया? ऑप्शन नंबर सी हमारा यहाँ पर करेक्ट हो गया है। आगे देखते हैं, देखिए गुड गवर्नेंस इंडेक्स यानी कि सुशासन सूचकांक, इसको ट्वेंटी फिफ्थ दिसंबर को मनाया जाता है। अटल बिहारी वाजपेयी जी के जन्म दिवस को गुड गवर्नेंस डे के रूप में मनाया जाता है और इसी दिन लॉन्च किया गया था ये इंडेक्स 2019 में। और इसमें कहा गया है, इनके स्टेटमेंट्स ये हैं कि इस इंडेक्स को रिलीज़ करता है ministry of personnel and public grievances and pensions, और महाराष्ट्र इसमें बड़े राष्ट्रों में, बड़े राज्यों में सबसे टॉप पर है और दिल्ली यूनियन टेरिटरीज पर टॉप पर है। तो इसको पहले थोड़ा समझ लेते हैं। ये बेसिकली तीन कैटेगरीज में लॉन्च होता है, एक होता है बड़े राज्य की, एक होता है पूर्वोत्तर और पहाड़ी, और तीसरा होता है यूनियन टेरिटरीज, ठीक है। तो पहला जो बड़े राज्यों में टॉप पर है वो है तमिलनाडु और महाराष्ट्र सेकेंड नंबर पे, इसलिए सेकेंड स्टेटमेंट हमारा गलत हो गया। फिर हम देखते हैं पूर्वोत्तर और पहाड़ी में सबसे पहले है हिमाचल प्रदेश, फिर आता है उत्तराखंड, और यहाँ पर पूर्वोत्तर और पहाड़ी का नहीं पूछा है। केंद्र शासित, केंद्र शासित में फर्स्ट नंबर पर है पौंडीचेरी, और जो हमारा सेकंड नंबर पे है वो है चंडीगढ़, और थर्ड नंबर पर आता है दिल्ली। तो ये भी हमारा गलत हो जाएगा, इसलिए हमारा कौन सा स्टेटमेंट सही होगा? केवल स्टेटमेंट नंबर 1, और करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक। तो ये थोड़ा रटना पड़ेगा, रट लीजिए, एक दो बार देख लीजिए ताकि याद रहे। फिर आता है SIPRI, SIPRI is Stockholm International Peace Research Institute. इससे रिलेटेड स्टेटमेंट्स दी हुई हैं। पहली स्टेटमेंट है कि भारत ने सबसे ज़्यादा हथियार कहाँ से मंगवाए हैं? रूस से। भारत सबसे बड़ा इस हथियारों का आयातक है और यूएसए सबसे बड़ा निर्यातक है। तो इसमें कौन सी स्टेटमेंट सही होंगी? ये तीनों ही स्टेटमेंट सही हैं, इसलिए इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा option number D. Next question है कि जो प्रीमियर बैडमिंटन लीग हुई थी 2020, इसको किसने जीता था? इसको जीता है बेंगलुरु रैप्टर्स ने, ठीक है। फिर 2024 तक उत्तर प्रदेश सरकार ने कितनी ट्रिलियन डॉलर की economy का लक्ष्य रखा है? आपको पता है कि हमारे देश की economy को 2024 तक 5 ट्रिलियन तक पहुंचाना है। तो उत्तर प्रदेश में भी उस, उत्तर प्रदेश भी उसमें अपनी भागीदारी सुनिश्चित करना चाहता है और इसने लक्ष्य रखा है कि हम 1 ट्रिलियन की economy बनाएंगे उत्तर प्रदेश राज्य, ठीक है। तो ये 2024 तक इन्होंने भी कहा है और देश की economy भी 5 ट्रिलियन तक पहुंचनी है। देन Forty third, one forty third question आ गया है हमारा। इसमें कौन सा सही सुमेलित है? ये चारों ही सही सुमेलित हैं। जौनपुर ऊनी दरी से रिलेटेड है और बलरामपुर खाद्य प्रसंस्करण पल्सेस का और बस्ती काष्ठ शिल्प और मुजफ्फरनगर गुड़। देखिए वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट ये स्कीम लॉन्च की गई है उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा। तो जो आपका, जो भी आपका डिस्ट्रिक्ट है उसके बारे में आपको पता होना चाहिए और कुछ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट सबका लर्न कर लीजिए ताकि अगर एग्जाम में पूछा जाए तो आप बता सकें। Then one forty fourth question में आ गए हैं हम। इसमें chief minister's apprenticeship promotion scheme है ये, ठीक है, यानी कि मुख्यमंत्री शिक्षुता प्रोत्साहन योजना। इसमें पहली स्टेटमेंट में कहा गया है कि इसमें मंथली ट्रेनिंग अलाउंस जो है वो नहीं दिए जाएंगे। फिर कहा गया है कि ये स्कीम 2020-21 में सरकार द्वारा लागू की जाएगी और इसमें लगभग 100 करोड़ का आवंटन किया गया है इस स्कीम में। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी सेकंड और थर्ड। फर्स्ट स्टेटमेंट गलत है क्योंकि इसमें training allowance, monthly training allowance दिया जाएगा, राइट। फिर अगले क्वेश्चन में आ गए हैं, राज्य स्मार्ट सिटी योजना में बेसिकली सात सिटीज़ को इंक्लूड किया गया है। कितनी? सेवन। उनके नाम सुन लीजिए। एक हो गया मेरठ, गाजियाबाद, अयोध्या, फिरोजाबाद, गोरखपुर, मथुरा और शाहजहांपुर। तो इसमें कौन सा होगा ऑप्शन हमारा करेक्ट? ऑप्शन नंबर सी, यानी थ्री एंड फोर इसमें आ रहे हैं, तो ऑप्शन सी करेक्ट हो गया। देन इस क्वेश्चन में कहा गया है कि उत्तर प्रदेश के कितने राज्य हैं। देखिए उत्तर प्रदेश, प्रदेश का आप मैप एक बार देखिए, और अगर आपको मैप नहीं पता है तो तुरंत इस वीडियो को पॉज करके एक बार मैप देख लीजिए ताकि आप ये कभी ना भूलें। तो यहाँ पर जो भी राज्य है, यहाँ पर जो भी डिस्ट्रिक्ट्स हैं सब छूती हैं मध्य प्रदेश से बाउंड्री बॉर्डर करती हैं। तो कौन कौन सी हैं? टोटल इलेवन नंबर हैं ऐसे ही डिस्ट्रिक्ट्स का। नाम सुन लीजिए कौन कौन सी हैं। आगरा, इटावा, जालौन, झांसी, ललितपुर, महोबा, बांदा, चित्रकूट, प्रयागराज, मिर्ज़ापुर और सोनभद्र। ठीक है, तो टोटल इलेवन है। और यहाँ पर नाम दिए हुए हैं जो, क्या ये इलेवन नामों में आते हैं? तो इसमें हमारा करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा डी, क्योंकि जालौन, झांसी, प्रयागराज, इटावा चारों ही उसमें इंक्लूडेड हैं। ठीक, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं हम। उत्तर प्रदेश का जो बजट है 2020-21, इसमें पालनहार योजना दी गई है, ये किससे संबंधित है? ये बेसिकली दिव्यांग दंपतियों के जो बच्चे होंगे उनके पालन पोषण से संबंधित है। ठीक है, उनके जो बच्चे होंगे उनको प्रतिमाह कुछ ग्रांट्स दिए जाएंगे ताकि उनका अच्छे से पालन पोषण हो सके। देखिए ऐसी योजनाएं ध्यान से पढ़ लीजिए क्योंकि योजनाएं भी पूछी जाती हैं। अब रिसेंटली क्या हुआ है कि जो रक्षा अध्ययन और विश्लेषण संस्थान है इसका नाम बदल दिया गया है और किसी के नाम पर रखा गया है। तो किसके नाम पर रखा गया है? मनोहर पारिकर जी के नाम पर रखा गया है। ये हमारे डिफेंस मिनिस्टर भी रह चुके हैं। और ये जो इंस्टीट्यूट है ये बेसिकली 1965 में स्टैब्लिश हुआ था और अभी रिसेंटली इसका नाम चेंज होकर मनोहर पारिकर रक्षा अध्ययन एवं विश्लेषण संस्थान नाम हो गया है। फिर है कि 2011 की जनगणना के हिसाब से कौन सा ऐसा रिलीजन है जिसकी दशकीय वृद्धि कम हुई है, यानी नकारात्मक पाई गई है? तो वो दो हैं, एक है बौद्ध बुद्धिस्ट रिलीजन और दूसरा है सिख रिलीजन, ठीक है, सिखिज्म। तो यहाँ पर सिख तो दिया नहीं हुआ है, बौद्ध दिया गया है। करेक्ट आंसर हमारा ऑप्शन डी हो जाएगा। अब हम आ गए हैं अपने लास्ट क्वेश्चन पर। लास्ट क्वेश्चन में हमें देखना है कौन सा सुमेलित नहीं है। देखिए जो मुड़िया पूनो मेला है ये मथुरा में होता है। तिगरी मेला जो है ये बहराइच में ना होकर कहाँ होता है? अमरोहा में, ठीक है। और गढ़गंगा मेला हापुड़ में होता है। सोड़ो, सोरो मेला जो है वो कहाँ होता है? कासगंज में। तो ऑप्शन हमारा बी करेक्ट हो गया है क्योंकि ये सही सुमेलित नहीं है। इसके साथ ये वीडियो हमारा यहीं पर फिनिश होता है। अगर आपको अच्छा लगा है तो प्लीज़ इसको लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you so much.